नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। यदि स्टडी फॉर civil services के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए। देखिए ये हमारा एससीएस डेली क्विज चैनल है, इसमें डेली क्विज होती है बिल्कुल फ्री में, इसको जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। ये हमारा इंस्टाग्राम का पेज है, इसको जरूर फॉलो कर लीजिएगा। Study for civil dot services करके अगर आप इंस्टाग्राम में सर्च करेंगे तो आपको मिल जाएगा। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक दी हुई। इसमें आप स्टोरी सेक्शन जरूर देखते रहा करिए, प्लस इसमें हाईलाइट्स आते रहते हैं और प्लस पोस्ट आती रहती है, इनको जरूर फॉलो करते रहिए।
ग्रीटिंग्स एवरीवन, इस सीरीज में हम लोग uppsc full length mock test को डिस्कस कर रहे हैं और ये हमारा मॉक टेस्ट नंबर 10 है। तो अब हम बिना टाइम को वेस्ट किए हुए आज के क्वेश्चंस को स्टार्ट करेंगे। पहला क्वेश्चन है, मार्टिन लूथर ऑफ इंडिया के नाम से किसे जाना जाता है? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है ए स्वामी दयानंद सरस्वती। उन्होंने जो है भारतीय समाज के उत्थान के लिए बहुत सारा अपना योगदान दिया था, जिसके चलते जो है स्वामी दयानंद सरस्वती जी को मार्टिन लूथर ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है। उन्होंने जो है भारत में पश्चिमी शिक्षा के प्रसार में भी एक महान भूमिका निभाई थी। साथ ही अगर हम देखें तो उन्होंने बहुत ही सारे जो रिलीजियस मूवमेंट्स थे, सोशल मूवमेंट्स थे, उसमें भी अपनी एक बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। और साथ साथ अगर हम बात करें तो वह मूर्ति पूजा और जाति व्यवस्था के भी खिलाफ थे और जिसकी वजह से जो है इन्हें फादर ऑफ इंडिया रेनेसां भी कहा जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस राज्य के लिए एक राज्यपाल जनजातीय मामलों के मंत्री नियुक्त कर सकता है? तो ये कौन-कौन से राज्य हैं? ठीक है, तो ये किसमें दिया गया है? आर्टिकल नंबर, ठीक है, आर्टिकल नंबर जो है 164 है, इसमें ये एक पावर दी गई है। ठीक है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन जो है वो पावर देता है कि जो है मिनिस्टर ऑफ ट्राइबल अफेयर्स को जो है, अ, अ, जो है वहाँ पे अपॉइंट किया जा सकता है चार राज्यों में। ठीक है, तो वो राज्य कौन-कौन से हैं? ओडिशा है, ठीक है, उसके बाद अगर हम बात करें तो झारखंड है, उसके बाद हम बात करें तो छत्तीसगढ़ है और यहाँ पे जो है एमपी है। तो ये जो आर्टिकल 164 है, ठीक है, यहाँ पे, यहाँ पे जो है, जो गवर्नर है उनको यहाँ पे एक, एक शक्ति दी गई है कि इसके अंतर्गत आप इन चारों राज्यों में, ठीक है, एक मिनिस्टर फॉर ट्राइबल अफेयर्स जो है उसको अपॉइंट कर सकते हैं। और ये जो मिनिस्टर होगा इनको जो है अलग से भी एक अतिरिक्त भार भी दिया जा सकता है, शेड्यूल कास्ट या फिर कोई अन्य जो है पिछड़ी जाति है उनके उत्थान के लिए, उनके कल्याण के काम के लिए। ठीक है, तो अब यहाँ पे कौन-कौन से हम अगर, अगर हम यहाँ पे अगर हम ऑप्शंस देखें तो इसमें ओडिशा जो है ये एकदम सही है और झारखंड जो है ये भी सही है और मध्य प्रदेश जो है ये भी सही है। यहाँ पे अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड जो है यहाँ पर गलत दिया गया है।
तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? हमारा आंसर हो जाएगा टू, फोर और फाइव, मतलब कि सी जो है ये हमारा यहाँ पर सही जवाब है, ठीक है, सी जो है ये सही जवाब है। उसके बाद हम थर्ड क्वेश्चन की बात करेंगे, रंगों को पहचानने के लिए आंखों का कौन सा हिस्से जिम्मेदार होता है, ठीक है। तो यहाँ पे रंग किससे पहचाने जाते हैं, वो जो होता है उसके लिए जो है रेटिना जो होता है, ठीक है, रेटिना जो होता है उससे हम लोग जो है कलर्स जो होते हैं, जितने भी रंग होते हैं हम उसको पहचानते हैं। तो रंग को पहचानने के लिए कौन सा आँख का हिस्सा जो है जिम्मेदार है, वो है रेटिना, ठीक है। ये एक सिंगल लेयर होती है टिश्यू की उत्तक की, ठीक है। ये एक एकल परत है जिसमें ऐसी तंत्रिका कोशिकाएं होती हैं जो छवियों के सिग्नल को आंखों की नसों तक पहुंचाती हैं, ठीक है। अब हम बात करें तो रेटिना में भी जो है कई सारी चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो उसमें एक होता है रॉड्स और एक होता है कॉन्स, ठीक है। रॉड्स और कोन्स जो होता है ये होता है रॉड्स से जो होता है, इसमें जो है इससे इस पर्टिकुलर से हम लोग क्या करते हैं, इसी से हम लोग को जो है रंग, जो हम लोग रंगीन वस्तु देखते हैं उनके रंग को पहचानने का काम किससे कौन करता है, वो रॉड्स करता है। कोन्स जो होते हैं, जो शंकु होते हैं, ये केवल ब्लैक एंड वाइट ही इमेज हमें दिखाता है। तो इसलिए जो है यहाँ पे डी आंसर जो है ये यहाँ पे गलत हो जाएगा। आंसर हमारा क्या है, आंसर है हमारा बी, मतलब कि रेटिना। इसके बाद हम नेक्स्ट देखेंगे फोर्थ क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी गैस भूकंप की पूर्व सूचक है, ठीक है। वो ऐसी कौन सी गैस है जो कि हमें बताती है कि जो है अर्थक्वेक जो है भूकंप जो है वो आने वाला है। तो इसमें इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है डी, मतलब कि रेडॉन, ठीक है। रेडॉन क्या है, रेडियो रेडॉन जो है ये एक प्राकृतिक गैस है, एक रेडियोधर्मी गैस है जो कि चट्टानों के जब जो चट्टानें जो है जब नीचे जो है बहुत ज़्यादा एनर्जी होती है, जब भूकंप आने वाला होता है तो जब चट्टानें जो हिलती हैं तो उसमें क्या होता है, तो ये जो है चट्टाने के चट्टानें जब टूटती हैं तो उसमें क्या होता है, उसमें ये बहने लगती हैं। और जो है और क्या होता है यहाँ पे, ये जो जितने भी जो ग्राउंड वाटर होता है उसमें ये जो रेडॉन गैस है वो वहाँ पे जो है वो घुल जाती है। और जहाँ पे भी जो है चट्टान में जो दरार पड़ती है और जब वह टूटती है तो वहाँ से क्या होता है, भूजल जो है वो ऊपर आता है, जिसके साथ साथ जो रेडॉन गैस है वो भी ऊपर आती है। और इसीलिए ये देखा गया है कि भूकंप के आने के पहले, ठीक है, भूकंप के आने के पहले जो है, या फिर हम कह सकते हैं कि जब जब भी चट्टानों में बहुत ज़्यादा जो है कंपन होती है तो उससे क्या होता है, उससे जो है रेडॉन गैस के स्तर में अचानक से परिवर्तन देखा जाता है। इसीलिए इसीलिए रेडॉन गैस को क्या कहा जाता है, भूकंप का एक पूर्व सूचक माना जाता है। तो यहाँ पर क्या आंसर होगा, यहाँ पर होगा आंसर नंबर डी, मतलब कि रेडॉन। इसके बाद हम फिफ्थ क्वेश्चन को देखेंगे। फिफ्थ क्वेश्चन है निम्नलिखित विकल्पों का सही से मिलान हमें करना है, ठीक है। तो यहाँ पे कुछ संगीत दिए गए हैं, यहाँ पे कुछ लोकगीत दिए गए हैं और वो किस राज्य से रिलेटेड हैं हमें उससे यहाँ पर जो है यहाँ इनको मैच करना है।
तो सबसे पहले अगर हम बात करें सुकर का बिया, ठीक है, सुकर का बिया कहाँ पर है? ये बिहार में होता है, ठीक है। तो इसका क्या है, सुकर का बिया जो है ये बिहार का है। इसके बाद अगर हम दस, दस काठी, दस कठिया की बात करें, ठीक है, दस कठिया की बात करें तो ये कहाँ पे होता है? ये होता है ओडिशा में, ठीक है, ये होता है ओडिशा में। इसके बाद अगर हम धाड़ी की बात करें तो ये है पंजाब का, और छाकरी की बात करें तो वो कहाँ पे होता है? वो कश्मीर का होता है, ठीक है। तो इसलिए इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ए, मतलब कि two, four, one and three. Six question को देखेंगे। सिक्स क्वेश्चन कहता है पश्चिमी घाट ऊंचाई में अधिक है और पूर्वी घाट की तुलना में अधिक निरंतर है, ठीक है। तो ये जो असर्शन है ये बिल्कुल यहाँ पे सही दिया गया है। प्रायद्वीपीय भारत की प्रमुख नदियां पूर्वी घाट से होकर बहती हैं, ये भी बिल्कुल सही दिया गया है, ठीक है। तो इसी, इसी कारण जो ईस्टर्न घाट से हमारा जो पूर्वी घाट है वो कई जगह से जो है वो वहाँ पे जो है वो कटा हुआ है। वो हम वो कह सकते हैं कि वहाँ पे ना वो बहुत ही ज़्यादा जो है हम कह सकते हैं कि वो जो वो बहुत ज़्यादा जो है वो कंटिन्यूअस नहीं है ईस्टर्न घाट्स, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारी नदियाँ बहती हैं और वो जो है अपने साथ जो है उन्होंने बहुत ज़्यादा जो है इरोजन कर दिया है वहाँ पर। तो इस वजह से जो हमारा जो ईस्टर्न घाट है वो बहुत ज़्यादा कंटिन्यूअस नहीं है और जो हमारा वेस्टर्न घाट है वो कंटिन्यूअस है ईस्टर्न घाट के मुकाबले। तो यहाँ पे कारण जो है ये भी एकदम सही दिया गया है। तो इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा? हमारा आंसर हो जाएगा ए, मतलब कि एजर्शन और रीजन जो है ये दोनों ही सत्य हैं और रीजन जो है वो असर्शन की सही से व्याख्या भी करता है। इसके बाद हम सेवन क्वेश्चन देखेंगे कि किसे मापने के लिए मैनोमीटर का उपयोग किया जाता है। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है सी, मतलब कि गैसों के दबाव के लिए। जब हम गैस का जो प्रेशर होता है उसको नापने के लिए हम लोग किस आ, किस उपकरण का इस्तेमाल करते हैं, उसको कहते हैं मैनोमीटर, ठीक है। तो अगर हम ये देखें कि मैग्नेटिक फ्लक्स, ठीक है, मैग्नेटिक फ्लक्स का इस्तेमाल हम करते हैं फ्लक्सो फ्लक्स मीटर से, ठीक है, फ्लक्स मीटर का इस्तेमाल करके जो है हम मैग्नेटिक फ्लक्स का पता लगा सकते हैं। विस्कोमीटर जो होता है उससे हम जो जितने भी तरल पदार्थ होते हैं उनकी चिपचिपाहट का पता लगाते हैं। और अगर हम change in volume of substances का अगर हमें पता लगाना है तो उसके लिए हम डायलेटोमीटर का इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, डायलेटोमीटर का इस्तेमाल करते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? यहाँ पे हो जाएगा सी। एट्थ क्वेश्चन को देखेंगे, ये भी मैच द फॉलोइंग वाला क्वेश्चन है। और यहाँ पर जो है जो मराठास के जो कई सारे वो थे, मराठास के जो थे उनको जो है हमें उसकी सूची जो है यहाँ पे हमें मैच करनी है। तो अगर हम होलकर की बात करें, ठीक है, तो होलकर कहाँ पे थे? होलकर जो थे उनका जो उनका जो एरिया था वो कौन सा था? वो था इंदौर का, ठीक है। तो होलकर का कौन सा था? वो है इंदौर का। गायकवाड़ का जो था वो था नागपुर का।
ठीक है, इसके बाद अगर हम भोसले की बात करें, भोसले जो थे वो आ, भो सॉरी गायकवाड़ जो थे वो बड़ौदा में थे, सॉरी सॉरी सॉरी, ठीक है। आ, मैं फिर से बोल देती हूँ, होलकर जो है वो कहाँ पे थे? होलकर जो थे वो इंदौर में थे, ठीक है। इसके बाद अगर हम गायकवाड़ की बात करें तो वो बड़ौदा में थे, भोसले जो थे वो नागपुर में थे और पेशवास जो थे वो कहाँ पर थे? वो थे पूना में। तो इस हिसाब से हमारा आंसर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा ए, मतलब कि थ्री वन फोर एंड टू। इसके बाद इसमें दो और हैं, ठीक है। एक होता है सिंधिया, सिंधिया, ठीक है। सिंधिया कहाँ पर थे? सिंधिया जैसे कि आप लोग नाम सुना होगा, इनका एरिया कौन सा था? इनका एरिया था ग्वालियर, ठीक है, इनका था ग्वालियर। और यहाँ पे अगर हम पवार की बात करें तो उनका था धार, ठीक है। पवार का जो था एरिया कौन सा था? वो था धार, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो है सिक्स अलग अलग जो है इसके सब सिस्टम से, तो उसके बारे में हमने इनकी बात की है। इसके बाद हम नाइन्थ क्वेश्चन की बात करेंगे, कौन सा विकल्प जो है सही ढंग से मेल नहीं खाता है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या कीवर्ड है कि मेल नहीं खाता है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा B, an old man's hope, ठीक है। एन ओल्ड मैन्स होप जो है ये किसके द्वारा लिखी गई थी? ये लिखी गई थी ए ओ ह्यूम के द्वारा, ठीक है। बाकी यहाँ पे सारे ऑप्शंस जो है वो सही दिए गए हैं। टेंथ का टेंथ की बात करेंगे तो यहाँ पे ये भी जो है, ये भी मैच द फॉलोइंग से क्वेश्चन है। तो यहाँ पर अगर हमें बात करनी है कि जो इंडस वैली सिविलाइजेशन थी, ठीक है, इंडस वैली सिविलाइजेशन थी, वहाँ से हमें बहुत सारे साक्ष्य प्राप्त हुए हैं। तो कौन सा साक्ष्य किस साइट से प्राप्त हुआ है, हमें उससे जो है यहाँ पे मैच करना है। तो इसका पहला क्या है, ठीक है, इसका में है सजी हुई ईंटें या फिर डेकोरेटेड ब्रिक्स। डेकोरेटेड ब्रिक्स हमें कहाँ से प्राप्त हुई थी? वो हमें प्राप्त हुई थी आ, कालीबंगा से, ठीक है। वो हमें वो हमें कहाँ से प्राप्त हुई थी? वो हमें प्राप्त हुई थी कालीबंगा से, ठीक है। टॉय प्लो, ठीक है, एक हमें हल मिला था, बच्चों के खेलने का हल जो था वो हमें कहाँ से मिला था? वो हमें मिला था बनावली से, ठीक है। इसके बाद एक स्टेडियम जो, जो है वो भी प्राप्त हुआ था, वो कहाँ से प्राप्त हुआ था? वो हुआ था धोलावीरा से। और हमें कुछ घोड़ों की हड्डी भी प्राप्त हुई थी, वो कहाँ से था? वो सूरकोटदा से प्राप्त हुआ था। तो इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा बी, मतलब कि two four one and three. Eleventh question की बात करेंगे, सिंधु घाटी सभ्यता के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही नहीं है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है? नहीं है। तो इसमें आंसर क्या है? इसमें आंसर है इसका डी, इस काल का एकमात्र मंदिर लोथल से प्राप्त हुआ था। तो इस काल में जो है यहाँ पे इंडस वैली सिविलाइजेशन में अब तक जो है कोई भी मंदिर या फिर कोई भी ऐसा रिलीजियस कोई भी स्थान ऐसा प्राप्त नहीं हुआ है। हालांकि बहुत सारे रिलीजियस जो हैं उनके जो सिम्बल्स हैं, पेड़ हैं, एक मूर्ति है, वो सब प्राप्त हुए हैं, लेकिन कोई भी मंदिर, मस्जिद या फिर ऐसा कुछ भी हमें साक्ष्य प्राप्त नहीं हुए हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हमारा जो है वो डी हो जाएगा।
इसके बाद हम ट्वेल्थ क्वेश्चन की बात करेंगे। विदेशी मुद्रा भंडार में निम्नलिखित में से कौन-कौन से घटक जो है वो शामिल होते हैं, ठीक है। तो इसमें जो है जैसे कि सोने का भंडार, गोल्ड रिजर्व्स, यस ये शामिल होता है, स्पेशल ड्राइंग राइट्स भी शामिल होता है, एक्सटर्नल कमर्शियल बोरोइंग्स भी शामिल होता है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट भी शामिल होता है और reserve amounts with IMF, IMF मतलब इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड भी जो है उसमें जो हमारे पास रिजर्व अमाउंट्स होते हैं उसे भी फॉरेक्स रिजर्व में शामिल किया जाता है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑल ऑफ द अबव, मतलब कि डी जो है हमारा आंसर है। इसके बाद हम थर्टींथ क्वेश्चन की बात करेंगे। किस सूफी संत को पीर रोशन के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है सी, मतलब कि मियाँ बायजिद अंसारी, ठीक है। मियाँ बायजिद अंसारी को जो है, इनको जो है पीर रोशन के नाम से भी जाना जाता है। और ये जो है रशनिया ऑर्डर जो था, ठीक, एक सेकंड में फिर से साफ साफ लिख देती हूँ, जो रशनिया ऑर्डर जो था, ठीक है, रशनिया, I don't know what's wrong with this, ठीक है, एक रशनिया ऑर्डर था, उससे वो जो था उसका इन्होंने उसके ये फाउंडर थे, ठीक है, और इस और उनको जो है पीर रोशन के नाम से जाना जाता था। और ये जो है ये अकबर के समकालीन थे, ठीक है, बादशाह अकबर जो थे उनके ये समकालीन थे, ठीक है। और ये जो पूरा ऑर्डर था या फिर हम कह सकते हैं जो रशनिया ऑर्डर जो था, ठीक है, ये कहाँ पर बहुत ज़्यादा पॉपुलर था, बहुत ज़्यादा जो फेमस था, वो जो नॉर्थ वेस्ट इंडिया था, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट इंडिया के भी जो ट्राइबल इलाके थे, जो आदिवासी इलाके थे, वहाँ पे ये जो ऑर्डर है वो ये बहुत ही ज़्यादा लोकप्रिय था। इसके बाद हम फोर्टीन्थ क्वेश्चन को देखेंगे और क्वेश्चन है निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प सही ढंग से मेल नहीं खाता है, ठीक है। तो यहाँ पे कीवर्ड क्या है, नहीं है, ठीक है। तो अगर हम इसकी बात करें तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा ए, मतलब कि संस्कृत कॉलेज। संस्कृत कॉलेज को की स्थापना किसने की थी? इन संस्कृत कॉलेज की स्थापना जो है वो की थी जोनाथन डंकन ने, ठीक है। जोनाथन डंकन ने इसकी स्थापना ने संस्कृत कॉलेज की स्थापना की थी 1792 में। हमारा अगला क्वेश्चन जो है वो है फिफ्टींथ क्वेश्चन और क्वेश्चन है निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि कौन-कौन से कथन यहाँ पर सही हैं, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन, पहला, पहला स्टेटमेंट क्या है, सहायक संधि का उपयोग सबसे पहले फ्रांसीसी गवर्नर जनरल मार्कस डुप्ले के द्वारा किया गया था। ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही दिया गया है। सेकंड स्टेटमेंट है ब्रिटिश नियम के तहत 1798 में लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा सहायक संधि का संधि की योजना बनाई गई थी। तो यहाँ पे ये लॉर्ड कॉर्नवालिस द्वारा नहीं, लॉर्ड वेलेस्ली द्वारा बनाई गई थी, तो इसलिए यहाँ पे सेकंड स्टेटमेंट जो है यहाँ पे गलत दिया गया है। थर्ड स्टेटमेंट की बात करें तो हैदराबाद के निजाम ने सबसे पहले सहायक सहायक संधि को स्वीकार किया गया था, ठीक है। तो ये भी स्टेटमेंट यहाँ पे सही है। और भारतीय शासकों ने केवल विदेशी मामलों के संबंध में सारी शक्ति खो दी थी, तो ये स्टेटमेंट जो है यहाँ पर गलत दिया गया है। तो आंसर क्या है, आंसर यहाँ पे क्या होगा सी, मतलब कि फर्स्ट एंड थर्ड स्टेटमेंट यहाँ पर केवल सही है।
सिक्सटीन क्वेश्चन की बात करें, फोर्ट विलियम्स के पहले अध्यक्ष कौन थे, पहले प्रेसिडेंट कौन थे, तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है बी, मतलब कि चार्ल्स आयर। सेवनटीन क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सी हड्डी जो है कान की जो नहीं है, ठीक है, तो उसमें इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है ए, मतलब कि पैटेला, ठीक है। आ, तो इसमें क्या है, ये जो पैटेला हो जो होता है ये कहाँ की हड्डी होती है, इसको हम नी कैप भी कहते हैं, ठीक है, तो ये घुटनों में होती है, ये कान में नहीं होती, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा पैटा, सॉरी पैटेला। बाकी जितने भी तीनों हैं मैलस और इनकस और स्टेप्स, ठीक है, ये जो तीनों है ये तीनों ही जो है हमारी कान की हड्डियां होती हैं, ठीक है। मैलस, मैलस जो होता है ये क्या होता है, ये जो कान के जो हमारे ड्रम्स होते हैं, जो जो ईयर ड्रम्स होते हैं, उससे जितनी भी ध्वनि जो होती है उसको आंतरिक कान तक, ठीक है, जो इनर ईयर है उस तक पहुंचाने का काम करता है। इसके बाद अगर हम इनकस की बात करें तो इनकस क्या होता है, ये क्या जो होता है, जो मैलस में जो कंपन होती है, जब भी ध्वनि आती है तो हमारे जो मैलस होता है वो बहुत, वो वाइब्रेट करता है, तो ये जो कंपन होती है इसको जो है स्टेप्स तक पहुंचाने का काम कौन करता है, इनकस का करता है। तो एक प्रकार से हम कह सकते हैं जो इनकस जो होता है वो मैलस और स्टेप्स को जोड़ने का काम करता है। इसके बाद अगर हम स्टेप्स की बात करें तो स्टेप्स जो है वो हमारे शरीर की सबसे छोटी हड्डी होती है, ठीक है। तो ये पॉइंट जो है यहाँ पे अलग से नोट करने वाला है कि जो हमारे शरीर की जो सबसे छोटी हड्डी होती है उसका नाम क्या होता है, वो होता है स्टेप्स, जो कि हमारे कान में मौजूद होती है, ठीक है, कान में मौजूद होती है। और इसका काम क्या होता है, इसका काम क्या होता है, जितने भी बाहर से जो हवा की ध्वनि होती है, जितनी भी जो बाहर से जितनी भी जितनी भी साउंड वेव्स आती हैं उसको जो है कॉकलिया तक जो है संचारित करने का काम कौन करता है, वो करता है स्टेप्स, ठीक है। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा ए पैटेला, जो इसको कि हम नी कैप भी कहते हैं। इसके बाद हम एटीन क्वेश्चन की बात करेंगे, प्लीहा के बारे में निम्नलिखित कथन पर हमें विचार करना है। प्लीहा क्या होता है, प्लीहा होता है लिम्फ, ठीक है। तो इसमें हमें देखना है कि कौन कौन से कथन जो है वो सत्य है, तो हमें उन्हीं कथन का यहाँ पे चुनाव करना है। पहला स्टेटमेंट क्या कहता है, ये कहता है ये हमारे शरीर को बीमारियों से बचाने में मदद करता है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। ये घावों को भरने में भी मदद करता है, ये भी सही स्टेटमेंट है। ये ऊतक से नसों तक विभिन्न सामग्रियों को प्रसारित करता है, ये भी सही स्टेटमेंट है। लेकिन फोर्थ जो है यहाँ पे गलत दिया गया है, ये किसी भी दिशा में प्रवाहित हो सकता है, तो ये यहाँ पर गलत है क्योंकि ये यूनिडायरेक्शनल होता है, ये एक ही, ये एक ही तरह से फ्लो कर सकता है, ये एक ही दिशा में फ्लो कर सकता है, ठीक है। तो इसलिए यहाँ पे फोर्थ स्टेटमेंट जो है यहाँ पे गलत दिया गया है, तो आंसर तो हमारा हो जाएगा सी, ठीक है। इसके बाद अब हम कुछ बात करेंगे लिम्फ की, ठीक है। तो लिम्फ होता क्या है, लिम्फ हमारी जो हमारा जो शरीर होता है उसमें एक तरल पदार्थ होता है जो कि ऊतक मतलब कि टिश्यूज और कोशिकाओं के बीच में पाया जाता है, टिश्यूज एंड सेल्स के बीच। कोशिका कहते हैं सेल्स को और ऊतक कहते हैं टिश्यूज को, ठीक है। तो टिश्यू और जो सेल्स हैं उनके बीच में क्या पाया जाता है, उनके बीच में ही लिम्फ पाया जाता है। और ये जो है प्लीहा जो होता है, लिम्फ जो होता है, वो ऊतक से, टिश्यू से हृदय तक लिम्फ वाहिकाओं में प्रवाहित होता है, ठीक है। ऊतक जो है वो हृदय, ऊतक से हृदय तक लिम्फ वाहिकाओं में प्रवाहित होता है। और ये जो है लिम्फ जो है तो ये लिम्फोसाइट्स बन, लिम्फोसाइट्स भी बनाते हैं।
इसी कारण से इनको कहा जाता है कि ये हमारे शरीर की बीमारियों को बचाने में भी मदद करता है और साथ साथ हमारे जो घाव होते हैं उनको भी भरने में हमारी मदद करता है, ठीक है, क्योंकि ये लिम्फोसाइट्स का निर्माण करते हैं। इसके बाद हम नाइनटीन क्वेश्चन देखेंगे और क्वेश्चन है भारतीय न्याय रिपोर्ट 2020 के बारे में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है। और पहला स्टेटमेंट है महाराष्ट्र को न्याय वितरण प्रणाली में पहला स्थान दिया गया था, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। सेकंड स्टेटमेंट क्या है, उत्तर प्रदेश तमिलनाडु के बाद न्याय वितरण प्रणाली में प्रणाली में तीसरे स्थान पर आई है, यहाँ पे स्टेटमेंट गलत दिया गया है। थर्ड स्टेटमेंट जो है तमिलनाडु में महिला पुलिस अधिकारियों का प्रतिशत सबसे अधिक है, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट सही है, लेकिन यहाँ पे ये बहुत ही ज़्यादा कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट है, ठीक है, जो जिसके कि अभी हम आगे जो है यहाँ पर चर्चा करेंगे। इस पहले हम पहले क्वेश्चंस को सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, नेक्स्ट स्टेटमेंट देखेंगे, उच्च न्यायालय के मामले में केवल सिक्किम में ट्वेंटी परसेंट से अधिक महिला जज हैं, तो ये स्टेटमेंट भी यहाँ पर सही दिया गया है। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हमारा है बी, मतलब कि वन, थ्री और फोर स्टेटमेंट जो है यहाँ पर बिल्कुल सही दी गए हैं, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें जो तमिलनाडु में महिला पुलिस अधिकारियों का प्रतिशत जो है सबसे अधिक है, तो ये यहाँ पे जो ये जो है ये बहुत ही कंफ्यूजिंग स्टेटमेंट है, क्योंकि जो बिहार है, ठीक है, अगर हम बिहार की बात करें तो बिहार स्टेट ऐसा है जहाँ पे कि वुमेन जो है पुलिस में जो है सबसे अधिक है। कितने परसेंट है, twenty five percent, twenty five point three percent जो है यहाँ इन बिहार में जो पुलिस है वो कितनी है, वो वुमेन है, ठीक है। लेकिन जो तमिलनाडु की बात करें, अगर हम पुलिस ऑफिसर्स की बात करते हैं, ठीक है, पुलिस ऑफिसर्स की बात करते हैं तो उसमें सबसे ज़्यादा प्रतिशत कहाँ पे है, वो है तमिलनाडु में। तमिलनाडु में जो महिला पुलिस अधिकारी हैं उनका प्रतिशत कितना है, उनका प्रतिशत है 24.8, ठीक है। तो यहाँ पे जो है पुलिस अधिकारी और पुलिस वुमेन इन पुलिस, मतलब कि कंप्लीट पुलिस, तो इन दोनों में फ़र्क है, तो इसमें यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, ठीक है। तो बिहार में अगर हम देखें तो सबसे ज़्यादा जो है वुमेन है पुलिस में 25.3 परसेंट और यहाँ और ये एकमात्र ऐसा राज्य है, ठीक है, एकमात्र ऐसा राज्य है जहाँ पर कि 20 प्रतिशत से ज़्यादा जो है वुमेन है पुलिस फोर्स में, ठीक है, पूरी अगर पुलिस फोर्स की बात करें। लेकिन अगर यहाँ पे हम केवल पुलिस अधिकारियों की बात करें, पुलिस ऑफिसर्स की बात करें, तो उसमें सबसे ज़्यादा प्रतिशत जो है वो तमिलनाडु का है, ठीक है। तो यहाँ पे ये चीज़ कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, ठीक है। तो इसके बाद हम बात करेंगे कि यहाँ पे जो है अगर सिक्किम की बात करें तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर जो है यहाँ पे 29 परसेंट जो है जजेस जो है हाई कोर्ट में जो है वो महिला है सिक्किम में, ठीक है। तो यहाँ पर ये जो है ये एक अपने आप में एक बहुत ही अच्छी रिपोर्ट है जिसमें कि यहाँ पर बताया गया है कि कहाँ पे जो है वुमेन कितनी है, न्याय प्रणाली में कौन सा स्टेट सबसे आगे है। इसके बाद अगर हम यहाँ पे देखें, ठीक है, तो कि महाराष्ट्र को तो फर्स्ट रैंक मिला हुआ है, ठीक है। यहाँ पे क्या है, महाराष्ट्र को तो जो है फर्स्ट रैंक मिला गया है, सेकंड रैंक किसकी है वो है तमिलनाडु की, थर्ड रैंक किसकी है वो है तेलंगाना की।
और यहाँ पे जो है इम्पॉर्टेंट बात है वो यूपी को लेकर है, क्योंकि हम लोग यूपी की तैयारी कर रहे हैं तो यूपी को लेकर इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि यूपी को जो है यहाँ पे सबसे आखिरी स्थान मिला है, ठीक है, सबसे लास्ट स्थान किस किसको मिला है, वो उत्तर प्रदेश को ही मिला है, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पर याद रखने वाली है। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, मतलब कि ट्वेंटी क्वेश्चन की बात करेंगे। और क्वेश्चन है रिसेंटली, ठीक है, हाल ही में भारत का प्रथम लिथियम रिजर्व किस राज्य में पाया गया है? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है ए, मतलब कि बेंगलुरु कर्नाटक में, ठीक है, कर्नाटक में के बेंगलुरु शहर में जो है लिथियम का रिजर्व को पाया गया है। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं, निम्नलिखित विकल्पों का सही से हमें मिलान करना है और यहाँ पे हमें देखना है जो यहाँ पे ना कई कई चीज कई जो फलों की या फिर हम क्रॉप्स की जो प्रजाति होती है उसको हम में मिलाना है कि कौन सा नाम जो है वो कौन सी किस वैरायटी का है। तो यहाँ पर अगर हम सबसे पहले देखें तो बौना काजू, बौना काजू को क्या कहा जाता है? नेत्र वामन कहा जाता है। तो इसका आंसर क्या होगा? ए का जो है वो थ्री हो जाएगा। इसके बाद हम सेकंड बात करेंगे कि ड्वार्फ कोकोनट को क्या कहा जाता है? ड्वार्फ कोकोनट को जो है कहा जाता है मलायन ड्वार्फ, छोटा मलायन, ठीक है। ड्वार्फ अरिकानट को क्या कहा जाता है? उसको कहा जाता है, उसका नाम क्या दिया गया है? उसका नाम दिया गया है V T L A H two. और ड्वार्फ मैंगो को जो है नीलम का नाम दिया गया है। तो इसलिए आंसर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा B three two four and one. Twenty second question की अब हम बात करेंगे और ये है लीफ लीफ नॉट बैट्स के के बारे में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है, ठीक है। लीफ नॉट नहीं है, ये लीफ नोज्ड है, ठीक है, लीफ नोज्ड है। ये जब मैं पढ़ी थी तो मुझे लग रहा था कि कुछ गलत है, लेकिन मैंने इंग्लिश में देखा तो यहाँ पे लीफ नोज्ड बैट्स है और हमें यहाँ पे जो है सही कथन का जो है यहाँ पे चुनाव करना है। तो यहाँ पर क्या है, भारत में पत, आ, आ, भारत में जो है leaf nose bats are found only in two caves in Kolar district, ठीक है, तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। आईयूसीएन में जो है इन्हें क्रिटिकली एंडेंजर्ड कैटेगरी में रखा गया है, ये भी बिल्कुल सही है। लीफ नोज्ड बैट्स जो है इनको जो है are not covered in any of the acts in India, इनको किसी भी अधिनियम में शामिल नहीं किया गया है, ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा सी, मतलब कि वन टू थ्री स्टेटमेंट तीनों ही यहाँ पर सही दिए गए हैं। Twenty third question, Covid nineteen प्रदर्शन सूचकांक में भारत की रैंक क्या है? तो इसमें भारत को रैंक जो है वो कितनी दी गई थी, वो दी गई थी एटी सिक्स्थ रैंक दी गई थी, ठीक है। कि अब कितनी रैंक दी गई थी, एटी सिक्स रैंक दी गई थी। और यहाँ पे आपको एक चीज़ ये भी बता दें कि जो कोविड नाइन्टीन प्रदर्शन सूचकांक जो था इसमें चाइना को इंक्लूड नहीं किया गया है, क्योंकि वहाँ से कोई भी डेटा जो है ऑफिशियल डेटा जो है वो प्राप्त नहीं हुआ था, तो इस वजह से जो है यहाँ पे चाइना को जो है इंक्लूड नहीं किया गया है और इंडिया की रैंक इसमें एटी सिक्स पाई गई है। इसके बाद हम ट्वेंटी फोर्थ की बात करेंगे। ट्वेंटी फोर्थ में है निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि कौन कौन से स्टेटमेंट जो है यहाँ पर ट्रू है, मतलब कि सत्य है।
तो पहला स्टेटमेंट क्या कहता है? पहला स्टेटमेंट कहता है कि अनुच्छेद 340 मतलब कि 340 में पिछड़े वर्गों की स्थितियों की जांच के लिए एक आयोग की नियुक्ति का प्रावधान है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। अन्य पिछड़ा वर्ग के उपवर्गीकरण की जांच के लिए रोहिणी आयोग का गठन किया गया है, ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा सी, मतलब कि फर्स्ट एंड सेकेंड स्टेटमेंट यहाँ पर दोनों ही सही दिए गए हैं। ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन की बात करेंगे, सांस अभियान के बारे में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि कौन कौन से कथन जो है यहाँ पर सही दिए गए हैं। तो अगर हम बात करें तो यहाँ पर क्या है, यहाँ पर केवल पहला और तीसरा स्टेटमेंट जो है यहाँ पर सत्य दिया गया है, सेकेंड स्टेटमेंट जो है यहाँ पर गलत दिया गया है कि क्योंकि ये अभियान जो है किसके द्वारा शुरू किया गया है, ये अभियान जो है ministry for health and family welfare द्वारा जो है इसको, इसको जो है शुरू किया गया था। ठीक है, ministry of health and family welfare द्वारा जो है इसको शुरू किया गया था। तो इसके बाद हम ट्वेंटी सिक्स क्वेश्चन को देखेंगे, बायोमेट्रिक्स में से निम्नलिखित में से किसका उपयोग किया जाता है। ठीक है, बायोमेट्रिक्स जैसे कि हम लोग जानते हैं बहुत तरीके का इस्तेमाल होता है, जैसे कि फिंगरप्रिंट्स होते हैं, हमारा आइरिस स्कैन किया जाता है। तो इस तरीके से अगर हम देखें तो बायोमेट्रिक्स में इनमें से कौन कौन किस किस चीज़ का जो है उपयोग किया जाता है हमें वो बताना है। ठीक है, अगर हम गेट की बात करें तो ठीक है, गेट जो है ये इसका भी इस्तेमाल जो है बायोमेट्रिक्स में किया जाता है। गेट क्या होता है? गेट होता है हमारे जो चलने की जो हमारी जो चाल की जो आ, हमारी जो चाल होती है उसको भी बायोमेट्रिक्स में जो है यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट आइरिस स्कैन तो यूज़ होता ही है, जैसे कि अब आप लोग ने आधार बनवाया था, आधार कार्ड बनवाया था, तो उसमें जो है आपका आइरिस स्कैन जो है कराया गया था। ठीक है, तो यहाँ पे आइरिस स्कैन भी होता है, नस की पहचान होती है, फेस रिकॉग्निशन होता है, चेहरे की पहचान होती है, फेस रिकॉग्निशन मतलब कि फ़ोटो होती है, हस्त ज्यामिति की पहचान, हैंड ज्योमेट्री रिकॉग्निशन का भी इस्तेमाल किया जाता है। तो इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा डी, मतलब कि all of the above. Twenty seventh की बात करेंगे, कांच को कठोर बनाने के लिए किस पदार्थ का उपयोग उपयोग किया जाता है। ठीक है, ग्लास जो कांच होता है उसको हार्ड करने के लिए जो है यहाँ पे पोटेशियम क्लोराइड का इस्तेमाल किया जाता है। मतलब कि हमारा आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा हमारा डी। इसके बाद हम ट्वेंटी एट क्वेश्चन को देखेंगे। यहाँ पे दो सूची दी गई है और हमें उन दोनों को ही यहाँ पर मैच करना है। तो स्टैनली फॉल्स कहाँ पर है? स्टैनली फॉल्स जो है वो जैरे रिवर, जायरे रिवर पर है। ठीक है, इसके बाद अगर हम देखें विक्टोरिया फॉल्स जो है वो जैम्बेजी रिवर पे है। हॉविक फॉल्स जो है वो कौन सी नदी पर है, वो है उमगेनी नदी पर। और मर्चिसन फॉल्स जो है वो नाइल रिवर पर है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा बी, मतलब कि two four one and three. Twenty nine question देखेंगे, निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें यहाँ पे सही जो सही कथन है, जो सत्य कथन है उसका हमें चुनाव करना है।
तो पहला स्टेटमेंट क्या है? पल्स पोलियो कार्यक्रम 2021 को भारत में 30 जनवरी 2021 को राष्ट्रपति द्वारा लॉन्च किया गया था। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल यहाँ पर सही है। इसके बाद अगर हम देखें सेकंड क्वेश्चन, 27 मार्च 2014 को भारत को पोलियो मुक्त घोषित किया गया था, ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा सी, मतलब कि फर्स्ट और सेकंड दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर गलत दिए गए हैं। और ये क्वेश्चन जो है 27 मार्च 2014 को भारत को पोलियो मुक्त घोषित किया गया था, ये क्वेश्चन पहले भी, ठीक है, ये पहले भी जो है यूपी पीसीएस में पूछा गया, यूपीपीसीएस प्री में पूछा गया है। इसके बाद हम थर्टीएथ क्वेश्चन को देखेंगे। परिभाषित निवास स्थान या पर्यावरणीय कारण के लिए प्रतीक के रूप में कार्य करने के लिए चुनी गई प्रजाति को क्या कहा जाता है? A species selected to act as a symbol for a defined habitat और environmental cause is called what? ठीक है, तो इसको क्या कहा जाता है? इसको कहा जाता है ए, मतलब कि फ्लैगशिप प्रजाति। ठीक है, फ्लैगशिप प्रजाति कहा जाता है। फ्लैगशिप प्रजाति क्या होती है? ये एक ऐसी प्रजाति है जिसे किसी पारिस्थितिकी तंत्र या फिर किसी भी इस इकोसिस्टम के आइकन या प्रतीक के रूप में जाना जाता है। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर हम देखें तो कहीं पे जो है जैसे कि प्रतीक के रूप में जाना जाता है, जैसे कि अगर हम काजीरंगा की बात करें, काजीरंगा जो है वो किस लिए माना जाता है? वो वन हॉर्न्ड राइनोसरोस के लिए माना जाता है। तो वो यहाँ पे क्या हो गया, वो उसका प्रतीक होता है, वो उसका एक फ्लैगशिप स्पीशी को माना गया है। ठीक है, तो एक इकोसिस्टम की जो एक, एक चिन्हित प्रजाति होती है उसी को हम फ्लैगशिप स्पीशी जो है वो कहते हैं। और उसी को, ठीक है, उसी के और उसी स्पीशी को के लिए बहुत सारी योजनाएँ बना जा, बनाई जाती हैं। उसी स्पीशी को संरक्षण प्रदान करने के लिए, उसके हैबिटेट को बचाने के लिए बहुत सारी योजनाएँ बनानी पड़ती हैं, जिससे कि पूरे इकोसिस्टम को फ़ायदा होता है। ठीक है, तो उस स्पीशी को क्या कहते हैं, उसको हम कहेंगे फ्लैगशिप स्पीशी। तो आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा ए फ्लैगशिप स्पीशी। इसके बाद थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। राष्ट्रीय हरित अधिकरण के बारे में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है, मतलब कि नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के बारे में हमें कुछ यहाँ पे स्टेटमेंट्स दिए गए हैं जिसका कि हमें बताना है कि कौन से कथन जो है यहाँ पर सही दिए गए हैं। तो पहला स्टेटमेंट क्या है इधर, ये राष्ट्रीय हरित अधिकरण नियम 2010 के तहत स्थापित किया गया था, ये बिल्कुल सही है। ठीक है, तो एनजीटी एक्ट 2010 के अंतर्गत ही इसको स्थापित किया गया था। सेकेंड स्टेटमेंट, इस न्यायाधिकरण में आवेदन या याचिका दाखिल करने के तीन महीने के भीतर आवेदनों या अपीलों का निपटान करने के लिए कार्यवाही करना अनिवार्य है। तो यहाँ पे तीन महीने नहीं, ये जो है ये सिक्स मंथ्स के अंतर्गत होता है। इसके बाद थर्ड स्टेटमेंट है, यह इस न्याय न्यायाधिकरण का अध्यक्ष राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। ठीक है, तो ये जो है ये आ, ये जो है ये राष्ट्रपति द्वारा इनको नियुक्त नहीं किया जाता है। इनको नियुक्त जो है सेंट्रल गवर्नमेंट करती है चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से कंसल्ट करके, ठीक है। चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया से कंसल्ट करके इन्हें सेंट्रल गवर्नमेंट या फिर हम कह सकते हैं केंद्र सरकार जो है इस, अ, एनजीटी के अध्यक्ष को अपॉइंट करती है। तो इसलिए हमारा जो थर्ड स्टेटमेंट है ये भी यहाँ पे गलत दिया गया है। फोर्थ स्टेटमेंट जो है यहाँ पे सही है, इस अधिकरण का निर्णय अमुक विवाद में शामिल लोगों के लिए बाध्यकारी होता है, ठीक है। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा हमारा सी, मतलब कि केवल फर्स्ट एंड फोर्थ स्टेटमेंट ही यहाँ पर सही दी गई है। थर्टी सेकेंड क्वेश्चन की बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पौधों के मैक्रोन्यूट्रिएंट का उदाहरण नहीं है, ठीक है। तो जैसा कि हम जानते हैं जितने भी प्लांट्स होते हैं उसमें कुछ माइक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं और कुछ मैक्रोन्यूट्रिएंट्स होते हैं, ठीक है। तो इसमें जो अगर हम बात करें जो मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में कौन सा इसमें नहीं होता, वो होता है डी, मतलब कि मैंगनीज, ठीक है। मैंगनीज जो होता है ये मैक्रोन्यूट्रिएंट में नहीं आता है। मैक्रोन्यूट्रिएंट में कौन कौन से हैं, nitrogen, phosphorus, potassium, calcium, sulphur, magnesium, carbon, oxygen and hydrogen जो है वो मैक्रोन्यूट्रिएंट्स में आते हैं। इसके बाद हम थर्टी थर्ड क्वेश्चन देखेंगे, जीरो टिलेज के बारे में गलत कथन चुने, ठीक है। तो यहाँ पर इस यहाँ पे कीवर्ड क्या है, इनकरेक्ट हमें स्टेटमेंट चुनना है, जो कि स्टेटमेंट यहाँ पे गलत दी गई है हमें उसका चुनाव करना है। तो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है C, low, low amount of nitrogen is needed for mineralisation of organic matter. कार्बनिक पदार्थों के खनिजकरण के लिए नाइट्रोजन की कम मात्रा की आवश्यकता होती है, ठीक है। तो आंसर क्या है इसकी, सी है। जीरो टिलेज का मतलब क्या होता है, जीरो टिलेज का मतलब होता है कि, आ, कि जो कम, आ, कि जो मृदा होती है, जो उसकी सॉइल होती है, उसको बिना साफ किए भी, ठीक है, बीजों की बुआई करने का, कर दी जाती है, ठीक है। तो जब खेत होते हैं उसमें जो पहला क्रॉप लगाया जाता है, उसके बाद जब उसको, उसको हार्वेस्ट कर लिया जाता है, उसको काट लिया जाता है, वो फसल काट ली जाती है, उसके बाद उस खेत की सफाई नहीं की जाती है, उसको में ऐसे ही बीज जो है वो बो दिया जाता है, इसीलिए इसका नाम दिया गया है जीरो टिलेज का इस, इसमें नाम, आ, नाम दिया जाता है। मतलब कि इसमें पिछली फसल के अवशेष जो हैं अभी भी जमीन पर मौजूद होते हैं, ठीक है। इसके बाद अगर हम देखें तो जीरो टिल्ड कृषि में प्रयुक्त मृदा को की समरूप संरचना होती है और इसमें अधिक केचुए जो है वो मौजूद होते हैं, जो अर्थवॉर्म्स होते हैं इसमें बहुत ज़्यादा मौजूद होते हैं। कार्बनिक पदार्थों के खनिज को पौधों तक पहुंचाने के लिए जो है नाइट्रोजन की उच्च मात्रा की यहाँ पर आवश्यकता होती है, ठीक है। तो लो अमाउंट नहीं, हाई अमाउंट जो है इसका यूज होता है। इसी के साथ साथ गीली घास की उपस्थिति के कारण जल अपवाह कम हो जाता है, जिससे मृदा का क्षरण रुक जाता है, मतलब कि जो सॉइल इरोजन है वो रुक जाता है।
इसके बाद हम थर्टी फोर्थ क्वेश्चन की बात करेंगे और उसमें है केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड के अनुसार उत्तर प्रदेश में कितने स्थल सर्वाधिक दूषित हैं, ठीक है। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है बी, मतलब कि 21 स्थल, ठीक है। यूपी में जो है 21 स्थल जो है वो बहुत ही ज़्यादा जो है वो दूषित हैं, ठीक है, मोस्ट कंटेमिनेटेड साइट्स में लिस्टेड हैं। इसके बाद हम थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन को देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा जो है वो सही ढंग से मेल जो है वो नहीं खाता है। तो इसका अगर हम देखें तो इसका आंसर है डी, ठीक है। तो जेंडर गैप इंडेक्स 2020 में इंडिया की रैंक कितनी थी? इंडिया की रैंक थी हंड्रेड एंड ट्वेल्थ। इसके बाद हम थर्टी सिक्स क्वेश्चन देखेंगे और उसमें है निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि सही स्टेटमेंट, करेक्ट स्टेटमेंट इनमें से कौन-कौन से हैं। तो पहला स्टेटमेंट क्या है? सक्षम विभिन्न उद्योगों में आवश्यक श्रमिकों के कौशल का मानचित्रण करने के लिए एक रोजगार संबंधी पोर्टल है। ये यहाँ पे स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। सेकंड स्टेटमेंट ये 10 लाख ब्लू कॉलर और व्हाइट कॉलर रोजगारों के सृजन की सुविधा प्रदान करेगा। ये स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है, तो आंसर क्या हो जाएगा? ए हो जाएगा, केवल फर्स्ट स्टेटमेंट जो है यहाँ पर सही है। ये जो सक्षम पोर्टल है ये टाइफैक के द्वारा जो है इसको लॉन्च किया गया है। टाइफैक का मतलब है technology information forecasting and assessment council, ठीक है। और ये जो है ये एक थिंक टैंक है, department of science and technology के अंतर्गत जो है ये आता है। और यहाँ पे क्या है, ये जो है यहाँ पे जो micro small and medium enterprises हैं उनके जो है स्किल वर्कर्स को मैप करने के लिए, स्किल वर्कर्स को जो है उनका मानचित्रण करने के लिए जो है सक्षम पोर्टल को लॉन्च किया गया है। और इसमें जो है केवल जो है ब्लू कॉलर जॉब्स को जो है इंक्लूड किया गया है, ठीक है। व्हाइट कॉलर रोजगार की इसमें बात नहीं कही गई है, इसमें केवल 10 लाख ब्लू कॉलर रोजगार के सृजन की सुविधा प्रदान करने की बात जो है वो कही गई है। इसके बाद हम थर्टी सेवन क्वेश्चन देखेंगे। निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए और नीचे दिए गए कोट में से सही कथन हमें चुनना है। तो यहाँ पे ये तीनों ही स्टेटमेंट जो है यहाँ पर सही दिए गए हैं। आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा सी। अब स्टेटमेंट में पढ़ देती हूँ। समुद्री शैवाल वे शैवाल हैं जो उथले और गहरे दोनों ही प्रकार के जल निकाय में पाए जाते हैं। ये शैलो और डीप वाटर दोनों ही जल में पाए जाते हैं। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। समुद्री शैवाल समुद्री पारिस्थितिकी तंत्र में पाए जाने वाले भारी वस्तुओं का तंत्र से उन्मूलन करता है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। जब इन्हें पशुओं को खिलाया जाता है तो मीथेन उत्सर्जन और चारागाह की लागत में कमी आती है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा सी। तीनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही दी गई हैं। वॉस्ट्रो अकाउंट क्या होता है, ठीक है, अगर हम अब हमें बताना है कि वॉस्ट्रो अकाउंट क्या होता है। वॉस्ट्रो अकाउंट क्या होता है, इसका आंसर है ए, मतलब कि घरेलू बैंक के साथ एक विदेशी बैंक द्वारा प्रबंधित एक खाता होता है जिसको कि हम वॉस्ट्रो अकाउंट कहते हैं। An account held by a foreign bank with domestic bank, ठीक है, इसी को हम क्या कहते हैं, इसी को हम वॉस्ट्रो खाता जो है वो कहते हैं।
तो अगर हम वॉस्ट्रो अकाउंट का अगर हम एग्जाम्पल देखें तो जैसे कि अगर कोई भी विदेशी बैंक है, for example Standard Chartered bank है, और ठीक है स्टैंडर्ड चार्टर्ड बैंक जो हो गया वो एक फॉरेन बैंक हो गया, और अगर वो कैनरा बैंक या फिर कोई भी जो हमारा जो डोमेस्टिक बैंक है, State Bank of India, Canara bank, अगर ऐसा कोई भी बैंक है उसके साथ कोई भी अगर खाता या अकाउंट मेंटेन करता है तो उसको क्या कहते हैं, उसको हम वॉस्ट्रो अकाउंट जो है वो कहते हैं। ठीक है, वॉस्ट्रो अकाउंट के साथ साथ एक जो है तो एक नोस्ट्रो अकाउंट भी होता है। ठीक है, एक नोस्ट्रो अकाउंट भी होता है। अब नोस्ट्रो अकाउंट क्या होता है? नोस्ट्रो अकाउंट होता है कि डोमेस्टिक बैंक, जो हमारा कोई भी डोमेस्टिक बैंक है वो किसी भी विदेश में जाके वहां के जो बैंक होते हैं उनके साथ अगर खाता मेंटेन करता है तो उसको हम लोग नोस्ट्रो अकाउंट कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ पे स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जो है चाइना में जाके अगर चाइना की करेंसी में, ठीक है, चाइना की करेंसी में अगर वहां पे बैंक ऑफ चाइना में अगर अपना कोई खाता मेंटेन करता है तो उसको हम लोग नोस्ट्रो अकाउंट कहेंगे। ठीक है, तो ये हो गया vostro account and nostro account. इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन। निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि कौन कौन से सही कथन है। तो यहाँ पे पहला आ, पहला कथन क्या है, विश्व आर्थिक मंच मतलब कि वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम द्वारा भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक जारी किया जाता है। करप्शन परसेप्शन इंडेक्स जो है ये जो है ये किसके द्वारा जारी किया जाता है, ये ट्रांसपेरेंसी इंटरनेशनल के द्वारा जो है इसको जारी किया जाता है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट जो है यहाँ पे यहीं पे रॉन्ग हो गई है। सेकंड स्टेटमेंट देखते हैं, भारत 2020 में भ्रष्टाचार धारणा सूचकांक में छियासवें छियासीवें स्थान पर था, एटी सिक्स रैंक पर था, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। भारत 2019 में अपनी रैंक की तुलना में इस सूचकांक में छह स्थान खिसक गया है, ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा टू एंड थ्री। इसको हम दूसरी तरीके से एलिमिनेशन मेथड से भी इसको हम सॉल्व कर सकते हैं, क्योंकि अगर हमारा पहला स्टेटमेंट सही गलत हो गया है तो हर में जो है वन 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 है, तो ठीक है फर्स्ट स्टेटमेंट अगर हमें रॉन्ग है, अगर हमें ये पता है तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा बी, मतलब कि टू सेकेंड और थर्ड स्टेटमेंट जो है हमारा यहाँ पे सही है। ठीक है, कई बार ऐसा होता है कि एलिमिनेशन मेथड से जो है हम अपने क्वेश्चंस को जो है बहुत ही आसानी से जो है सॉल्व कर देते हैं। अगर हमें एक एक या दो हमें स्टेटमेंट पता है कि ये यहाँ पे गलत दी गई है या यहाँ पे सही दी गई है, तो उससे हमें जो है ऑप्शंस को एलिमिनेट करने में, ऑप्शंस के लिए नैरो डाउन करने में जो है बहुत ही ज़्यादा मदद मिलती है। इसके बाद हम फोर्टियथ क्वेश्चन को देखेंगे, बुंदेलखंड क्षेत्र में निम्नलिखित में से कौन सा जिला जो है वो शामिल नहीं है। तो इसमें आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा डी, मतलब कि सोनभद्र। ठीक है, बुंदेलखंड रीजन जो है उत्तर प्रदेश का, इसमें सेवन डिस्ट्रिक्ट, सात जिला जो है वो शामिल है। कौन कौन से, झांसी, जालौन, महोबा, ललितपुर, बांदा, हमीरपुर और चित्रकूट, ठीक है। तो इसको प्लीज़ नोट कर लीजिए क्योंकि ये यूपी स्पेसिफिक क्वेश्चन है और ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि बुंदेलखंड रीजन में जो है सात जिले आते हैं, वो है झांसी, जालौन, ललितपुर, बांदा, हमीरपुर, महोबा और चित्रकूट। फोर्टी फर्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, हाल ही में किस जिले में रसिन बांध और चिलमिल बांध का उद्घाटन किया गया है? ठीक है, ये सब जो है ये सब यूपी स्पेसिफिक क्वेश्चन है, इसको एक बार ध्यान में रखना बहुत ज़रूरी है अगर आप यूपी पीसीएस के लिए जा रहे हैं बैठने तो। ठीक है, तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है बी, मतलब कि चित्रकूट में। ठीक है, ये दोनों डैम जो है उनका जो है उद्घाटन किया गया है। फोर्टी सेकेंड क्वेश्चन की बात करेंगे। फोर्टी सेकेंड क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और यहाँ पे हमें सही कथन चुनने हैं। प्रोजेक्ट रिहैब को पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट जो है यहाँ पर गलत है दिया गया है क्योंकि जो प्रोजेक्ट रिहैब है ये किसके द्वारा शुरू किया गया है? ये के वी आई सी द्वारा शुरू किया गया है, मतलब कि Khadi and village industries commission द्वारा जो है इसको, इसको जो है शुरुआत की गई है। और इसके अंतर्गत, ठीक है, जितने भी जो फॉरेस्ट हैं, जितने भी जंगल जो हैं उनके पेरीफेरी में, उनकी टेरिटरी, उनके जो आ, उनका जो आसपास का एरिया है वहाँ पे जो है मधुमक्खी के मधुमक्खी पकड़ने के लिए जो है एक बी बॉक्स जो है वो लगाया जाएगा, जिससे कि ह्यूमन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट को भी जो है वो रोका जा सके। तो यहाँ पे जो है, यहाँ पे फर्स्ट स्टेटमेंट जो है यहाँ पे गलत दिया गया है। सेकंड स्टेटमेंट है इस परियोजना के तहत मानव हाथी संघर्ष को कम करने के लिए मधुमक्खियों के बाड़े बनाए जाएंगे, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, केवल सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर सही दिया गया है। फोर्टी थर्ड क्वेश्चन की बात करेंगे, निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि कौन कौन से कथन यहाँ पर जो है वो सत्य दिए गए हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट स्टेटमेंट क्या है? Zero coupon bonds are purchased at a discounted price and are interest bearing, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। सेकेंड स्टेटमेंट है special zero coupon bonds are purchased at par and do not offer any return. ठीक है, तो ये स्टेटमेंट भी यहाँ पर सही दिया गया है। आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा सी, मतलब यहाँ पे दोनों ही कथन जो है वो एकदम सही दिए गए हैं। फोर्टी फोर्थ क्वेश्चन को देखेंगे, निम्नलिखित विकल्पों का हमें सही से मिलान करना है। आ, तो पहला पहला क्या है यहाँ पर? गतका। ठीक है, ये कुछ यहाँ पे जो है लोकल जो है लोकल फोक आर्ट दी गई हैं और जिसको कि हमें देखना है कि किस स्टेट से या किस रीजन से बिलोंग करती हैं। अगर हम गटका देखें, गटका कहाँ से है? गटका जो है ये पंजाब से बिलोंग करता है, तो आंसर गटका क्या है? पंजाब से। इसके बाद अगर हम सेकंड देखें आ, कि थांगता, थांगता कहाँ से बिलोंग करता है? थांगता जो है ये मणिपुर से बिलोंग करता है। कलारी पयट्टू जो है ये कहाँ से बिलोंग करता है? ये केरला से। और मलखम जो है ये महाराष्ट्र से बिलोंग करता है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा, मतलब कि four one two and three.
फोर्टी फिफ्थ क्वेश्चन की बात करेंगे। भारत एनर्जी आउटलुक रिपोर्ट 2021 के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सही नहीं है? तो इसका आंसर क्या है? आंसर है ए, मतलब कि ये रिपोर्ट जो है नीति आयोग द्वारा की जाती है, तो ये नीति आयोग द्वारा जो है रिपोर्ट जो पब्लिश नहीं की जाती है। ये इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी आईईए द्वारा जो है इसको रिलीज किया जाता है। और इंडिया जो है ये फोर्थ लार्जेस्ट एनर्जी कंज्यूमर है पूरे विश्व में, ठीक है। चौथा सबसे बड़ा ऊर्जा उपभोक्ता है। किसके बाद? पहला क्या है? पहला चाइना है, दूसरा यूएसए है और तीसरा ईयू है। पहला अगर हम बात करें तो चाइना है, दूसरा जो है यूएसए है और तीसरा क्या है ईयू है और फोर्थ पे जो है इंडिया है, ठीक है। तो यहाँ पे ये इस ये बाकी तीनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे सही दी गई है। तो ये इंटरनेशनल एनर्जी एजेंसी द्वारा जो है इसको पब्लिश किया जाता है। इंडिया जो है यहाँ पे जो है इंडिया की जो, जो पर कैपिटा जो कार्बन डाइऑक्साइड एमिशन है ये तो बहुत कम है, लेकिन उसके बाद भी इंडिया जो है वो थर्ड लार्जेस्ट विश्व में विश्व में सबसे तीसरा सबसे बड़ा जो है CO2 carbon dioxide emitter है, ठीक है। आ, इसके बाद इसके साथ साथ अगर हम बात करें तो इंडिया का जो शेयर अगर हम रिन्यूएबल एनर्जी में बात करें, आ, अगर हम अक्षय ऊर्जा में बात करें तो ये क्या है, ये सेकेंड लार्जेस्ट है चाइना के बाद। फोर्टी सिक्स की बात करेंगे, tree tree city of the world के रूप में वर्णित भारत का एकमात्र शहर शहर कौन सा है? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है डी, मतलब कि हैदराबाद। इसके बाद हम फोर्टी सेवेंथ क्वेश्चन की बात करेंगे। निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और यहाँ पे हमें देखना है कि कौन कौन से कथन जो है वो सत्य नहीं है, नॉट ट्रू, ठीक है। तो यहाँ पे कीवर्ड क्या है, सत्य, जो कथन जो है असत्य है या फिर नॉट ट्रू है। तो इसमें क्या होगा, इसमें होगा पहला, इसमें क्या है, आ, पहला स्टेटमेंट क्या है, भारत सतत विकास के मामले में 117वें स्थान पर है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। भारत पाकिस्तान और बांग्लादेश को छोड़कर सभी दक्षिण एशियाई देशों से पीछे है, ये स्टेटमेंट यहाँ पर गलत दिया गया है, क्योंकि ये केवल जो है यहाँ पे अगर हम बात करें तो तो ये केवल जो है सबसे पीछे है एक्सेप्ट पाकिस्तान, ठीक है। भारत पाकिस्तान को छोड़ के सभी दक्षिण एशियाई देशों से पीछे है। इसके बाद थर्ड की बात करें, भारत में केरल सतत विकास मापदंडों पर सबसे अच्छा प्रदर्शन करने वाला राज्य है, ये भी स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा हमारा सी, मतलब कि केवल सेकंड स्टेटमेंट जो है यहाँ पर गलत है। 48 क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है वो सही ढंग से मेल नहीं खाता है। तो यहाँ पे जो है पिग्मी ट्राइब है, ठीक है, पिग्मी ट्राइब कहाँ से है, पिग्मी पिग्मी ट्राइब जो है वो सेंट्रल एंड वेस्टर्न अफ्रीका में जो है वो पाए जाते हैं, ठीक है। तो पिग्मी जो है ये इथोपिया में नहीं, ये सेंट्रल एंड वेस्टर्न अफ्रीका मतलब कि Democratic Republic of Congo, Uganda, Cameroon, Rwanda और बुरुंडी में जो है वो पाए जाते हैं पिग्मी ट्राइब्स। फोर्टी नाइन्थ क्वेश्चन देखेंगे। फोर्टी नाइन क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि कौन कौन से स्टेटमेंट्स जो है यहाँ पर सत्य दिए गए हैं। तो पहला स्टेटमेंट क्या है, पहला स्टेटमेंट है मिशन इंद्रधनुष थ्री पॉइंट ज़ीरो में केवल 12 वर्ष से कम उम्र के बच्चों को कवर किया जाएगा जो महामारी के दौरान नियमित टीकाकरण से चूक गए थे। ठीक है, तो ये यहाँ पर स्टेटमेंट जो है ये गलत है। और ये जो आ, इसके बाद आ, बाकी दो दोनों स्टेटमेंट है यहाँ पर सही दिए गए हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हमारा हो जाएगा ओनली टू एंड थ्री, मतलब कि बी जो है हमारा सही आंसर है। अब हम थोड़ा सा मिशन इंद्रधनुष के बारे में यहाँ पर बात करेंगे। तो mission Indradhanush sorry mission Indradhanush 3.0 जो है ये ministry of health and family welfare द्वारा जो है, ministry of health and family welfare जो है द्वारा जो है इसको लॉन्च किया गया है। और इसमें सभी बच्चों को, 12 साल से कम बच्चों को, साथ साथ जितने भी प्रेग्नेंट लेडीज़ है, प्रेग्नेंट वुमेन है, गर्भवती महिलाएँ हैं, उनको भी इंक्लूड किया जाएगा जिन्होंने अपना रूटीन इम्यूनाइजेशन जो है या फिर जो उनका जो रूटीन वैक्सीन लगता है उसको मिस कर दिया है, उसको पूरा करने के लिए। ठीक है, बहुत सारे लोग थे जो उन्होंने जिनका कि जो रूटीन इम्यूनाइजेशन जो है वो मिस हो गया था कोविड नाइन्टीन पैंडमिक के चलते, तो इसमें उन सभी को जो है इसमें इंक्लूड किया जाएगा। और इसमें जो है बारह तरह की बीमारियों को जो है, ट्वेल्व डिसीजेस को जो है इसको इसमें इंक्लूड किया जाता है। ठीक है, जो कि कौन कौन सी है, डिप्थीरिया है, वूपिंग कफ है, टेटनस है, पोलियो है, ट्यूबरकुलोसिस जिसको टीबी कहते हैं, हेपेटाइटिस बी है, मेनिंजाइटिस है, निमोनिया है, रोटा वायरस है, मिजल्स रुबेला है, जापानीज एंसेफेलाइटिस है, न्यूमोकॉकल कॉन्जुगेट वैक्सीन है और हीमोफिलस इन्फ्लुएंजा टाइप बी है। ठीक है, तो ऐसी बारह डिसीजेस को इसके अंतर्गत जो है वो इसको इंक्लूड किया गया है। इसके बाद फिफ्टियथ क्वेश्चन पे बात करेंगे और इसमें है कि दो यहाँ पे जो है हमें दो सूची दी गई है और हमें उनको जो है यहाँ पर मैच करना है। यहाँ पे नदी दी गई है और उनका जो माउथ है कि वो कहाँ पे जाके गिरती हैं, तो उसको हमें यहाँ पे जो है मैच करना है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो डैन्यूब, डैन्यूब रिवर जो है वो ब्लैक सी में जाकर गिरती है। इसके बाद हम देखेंगे सीन, सीन रिवर किस में गिरती है, वो इंग्लिश चैनल में गिरती है। रोन रिवर जो है वो मेडिटेरेनियन सी में गिरती है और वोल्गा जो है वो कैस्पियन सी में गिरती है। इसीलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा C, two three four and one. Fifty first question, निम्नलिखित का मिलान करना है हमें और यहाँ पर जो है यहाँ पे बेरिंग स्ट्रीट की अगर हम बात करें तो बेरिंग स्ट्रीट जो है वो अलास्का और रूस को अलग करता है। ठीक है, सेपरेट्स अलास्का एंड रशिया। इसके बाद हम देखेंगे मलाक्का स्ट्रेट, मलाक्का स्ट्रेट जो है ये किसको सेपरेट करता है, ये मलेशिया और सुमात्रा को जो है यहाँ पर सेपरेट करता है। सुंडा स्ट्रेट ये जो है सेपरेट क्या करता है, जावा और सुमात्रा को, सुमात्रा को अलग करता है और स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज जो है वो ओमान और ईरान को अलग करता है। आंसर हो जाएगा हमारा बी, मतलब कि four three one and two. ठीक है, इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, फिफ्टी सेकेंड क्वेश्चन, और वो कहता है कि एस्कॉनिडा किसके लिए प्रसिद्ध है? सॉरी, एस्कॉन्डिडा जो है इज़ फेमस फॉर व्हाट, ठीक है। तो एस्कॉन्डिडा जो है वो कॉपर माइन के लिए जो है यहाँ पे जो है ये बहुत ज़्यादा फेमस है, जो कि अटाकामा डेजर्ट में जो है यहाँ पे लोकेटेड है नॉर्थ चिली में। और ये जो है ये सबसे जो अगर हम उत्पादन के उसमें देखें, ठीक है, उत्पादन के नज़रिए से देखें तो ये सबसे अधिक यहाँ पे तांबे का उत्पादन होता है, ठीक है। तो एस्कॉन्डिडा में जो है ये किसके लिए फेमस है? ये कॉपर माइनिंग के लिए फेमस है ये जगह। फिफ्टी थर्ड क्वेश्चन, हाल ही में उत्तर प्रदेश में एक माल गलियारे का उद्घाटन किया गया है, यह किन दो जगहों को जोड़ेगा? ठीक है, एक फ्रेट कॉरिडोर को जो है इनॉग्रेट किया गया है, तो ये किसको जोड़ेगा हमें वो बताना है। इस यूपी स्पेसिफिक है इसलिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है ए, मतलब कि खुर्जा और भावपुर को ये जोड़ेगा फ्रेट कॉरिडोर। और ये कितना, ये 351 किलोमीटर लॉन्ग डेडिकेटेड कॉरिडोर है जो कि खुर्जा और भावपुर उत्तर प्रदेश के को जो है जोड़ता है। इसके बाद फिफ्टी फोर्थ क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि कौन-कौन से स्टेटमेंट्स जो हैं यहाँ पर सत्य दिए गए हैं, ठीक सही से दिए गए हैं। आंसर क्या है? एल्यूमिनियम एयर बैटरी का ऊर्जा घनत्व लिथियम आयन बैटरी से अधिक होता है, ठीक है, बिल्कुल सही दिया गया है। एल्यूमिनियम एयर बैटरी रिचार्जेबल नहीं होती है, ये भी बिल्कुल सही दिया गया है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा सी, मतलब कि दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पर सही दिए गए हैं। एल्यूमिनियम एयर बैटरीज जो होती है ये नॉट नॉन रिचार्जेबल होते हैं, इनको हम दोबारा से रिचार्ज नहीं करते क्योंकि ये जो मेटल होता है, ये जो एल्यूमिनियम जो है ये एक मेटल है और ये इरोड हो जाता है और ये एक ऑक्साइड फॉर्म में बन जाता है और इसी वजह से जो है इसको वापस से हम इलेक्ट्रिसिटी के लिए जो है यूज़ नहीं कर सकते हैं। और एयर, एल्यूमिनियम एयर बैटरीज जो होती हैं वो लिथियम आयन बैटरीज से आठ गुना, आठ गुना जो डेंसिटी जो है इनकी जो है हायर होती है, ये आठ गुना डेंसर होती हैं, उनका घनत्व जो है वो आठ गुना ज़्यादा होता है, ठीक है। इसका मतलब क्या है? इसका मतलब ये है कि एल्यूमिनियम एयर बैटरीज जो होती हैं वो लिथियम आयन बैटरीज से हल्की होती हैं और बहुत ही ज़्यादा छोटी होती हैं, ठीक है, क्योंकि इनका घनत्व जो है वो बहुत ज़्यादा होता है। इसके बाद फिफ्टी फिफ्थ क्वेश्चन को देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है वो सही ढंग से मेल नहीं खाता है? तो संप्रति, संप्रति किस कौन से देश की जॉइंट मिलिट्री एक्सरसाइज है? वो है इंडिया और बांग्लादेश की, ठीक है, इंडिया और श्रीलंका नहीं, इंडिया और बांग्लादेश के बीच की जो मिलिट्री एक्सरसाइज है उसका नाम क्या है? उसका है संप्रीति। बाकी यहाँ पे अजय वॉरियर जो है वो इंडिया यूके की है, अल नगा जो है वो इंडिया ओमान की है और बोल्ट कुरुक्षेत्र जो है वो इंडिया सिंगापुर की है। ये सभी सही दिए गए हैं।
56 क्वेश्चन, यहाँ पे दो सूची दी गई है और यहाँ पे हमें उनका जो है यहाँ पे हमें आ, वो करना है, मैच करना है। तो अगर हम काकरापारा की बात करें तो काकरापारा कौन सी नदी पर है, प्रोजेक्ट जो है कौन सी नदी पर है, ये है आ, तापी रिवर पे, ठीक है। इसके बाद अगर हम then dam देखें तो वो रावी रिवर पे है। टेहरी डैम देखें तो वो किस पे है, वो भिलंगना नदी पे है। और पोचमपाल जो है वो गोदावरी नदी पे है। आंसर हमारा हो जाएगा टू फोर वन थ्री, मतलब कि ए। इसके बाद हम फिफ्टी सॉरी सिक्सटीएथ क्वेश्चन को देखेंगे और sorry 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 fifty seventh question को देखेंगे। Consider the following statements about coniferous forest, और इसमें हमें देखना है <clears throat> इसमें हमें देखना है कि स्टेटमेंट कौन कौन से यहाँ पर करेक्ट दिए गए हैं, ठीक है। तो सबसे पहला स्टेटमेंट क्या है, शंकुधारी पेड़ों में जल वाष्प को रोकने के लिए मोमी परत के साथ सुई जैसी पत्तियां पाई जाती हैं, ठीक है। वैक्सी होती हैं, मतलब कि उनके जो, जो अगर हम जो कॉनिफरस ट्री की जो पत्तियां होती हैं उसको अगर हम छुएंगे तो उनमें लगता है कि जैसे उसमें मोम लगा हुआ है, ठीक है। और यहाँ और ये ना जो बहुत ही ज़्यादा पतली होती हैं, आगे से नोकीली नोकीली होती हैं, जिससे कि जिससे कि क्या होता है, जिससे कि वाटर लॉस को रोकने में मदद मिलती है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल यहाँ पर सही दिया गया है, ठीक है। और सेकेंड स्टेटमेंट क्या है, shrubs and flowering plants are common in coniferous coniferous forest. तो ये स्टेटमेंट यहाँ पे गलत दिया गया है। आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ए, मतलब कि केवल फर्स्ट स्टेटमेंट जो है यहाँ पर सही दी गई है। यहाँ पे अगर हम कॉनिफोरस फॉरेस्ट देखें तो यहाँ पे बहुत ज़्यादा झाड़ियाँ या फिर फ्लावरिंग प्लांट्स जो है यहाँ पर नहीं पाए जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर जो है जो जो रोशनी होती है वो बहुत ही जो है वो बहुत ही लिटिल अमाउंट में नीचे तक पहुँच पाती है, जिससे कि जो है यहाँ पे नीचे जो झाड़ी और फ्लावरिंग प्लांट्स होते हैं, जो छोटे छोटे पौधे होते हैं, वो बहुत ज़्यादा जो है वो उपज नहीं पाते हैं। लेकिन जो बड़े बड़े ट्रीज़ होते हैं, जो कॉनिफोरस ट्रीज़ होते हैं, जैसे कि जैसे कि एरोकेरिया हो गया या फिर चीड़ का पेड़ हो गया, तो ये सब यहाँ पर जो है कॉनिफोरस फॉरेस्ट में जो है वो बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। इसके बाद फिफ्टी एथ क्वेश्चन को देखेंगे और यहाँ पर क्या है, यहाँ पर है हमें दो सूची दी गई है और हमें यहाँ पर जो है इनको जो है मिलान कराना है। तो पहला क्या है, पाटन। पाटन कहाँ पर है, आ, ये जो है ये श्रीलंका में है, ठीक है। ये कहाँ पर है, ये श्रीलंका में है। इसके बाद अगर हम कैंटरबेरी देखें, कैंटरबेरी कहाँ पर है, कैंटरबेरी जो है ये न्यूजीलैंड में है। पडांग जो है ये मलेशिया में है और पुस्तास जो है वो हंगरी में कहा जाता है। तो इसलिए हमारा आंसर क्या हो जाएगा, four three one and two, मतलब कि डी जो है ये हमारा सही जवाब होगा। सिक्स फिफ्टी नाइन्थ क्वेश्चन की बात करेंगे। उत्तर प्रदेश में निम्नलिखित में से किसका सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है आ, कई सारे फसल दिए गए हैं और हमें बताना है कि उत्तर प्रदेश इनमें से किस किस में नंबर वन है। तो अगर हम पहली बात करें जौ में, यस जौ में है, अमरूद में भी है, मस्क मेलन मतलब कि खरबूजे में भी है, गेहूं में भी है और शहद में भी है। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ठीक है। तो इन सभी में जो है उत्तर प्रदेश जो है लार्जेस्ट प्रोड्यूसर है।
इसके बाद सिक्सटी क्वेश्चन देखेंगे। सिक्सटी क्वेश्चन कहता है आ, दो सूची दी गई है और यहाँ पे हमें बताना है कि कौन सा क्रॉप जो है वो किस आ, किस एरिया में जो है आ, जो है उगाया जाता है। तो अगर हम कैरेट की बात करें, कैरेट कहाँ पे ज़्यादा पाया जाता है वो है बुलंदशहर में। टोमेटो की बात करें, टमाटर जो है वो मैनपुरी में उसकी उपज बहुत ज़्यादा होती है और बनाना जो है वो गोरखपुर में बहुत ज़्यादा उपज होती है और बीन्स जो है वो उसकी उपज जो है लखनऊ में बहुत ज़्यादा होती है। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? हमारा आंसर हो जाएगा C two three four and one. अगला क्वेश्चन है सिक्सटी फ़र्स्ट क्वेश्चन और क्वेश्चन कहता है निम्नलिखित कथनों पर विचार करें और हमें देखना है कि कौन कौन से कथन जो है यहाँ पर सत्य दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट है, भारत दुनिया में रेशम का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। सेकेंड स्टेटमेंट है, भारत में सभी चार प्रकार के रेशम का उत्पादन किया जाता है। बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। चार प्रकार के सिल्क कौन कौन से हैं? ईरी होता है, ठीक है, ईरी होता है जिसका कि जिसमें कि सबसे प्रथम स्थान किसका है? असम का है। इसके बाद किसका है? टसर। टसर कौन से, टसर जो है सबसे ज्यादा कहाँ पे? झारखंड राज्य में जिसका कि सबसे ज्यादा उत्पादन होता है। इसके बाद अगर हम बात करें मूगा सिल्क की, ठीक है, इसके बाद एक होता है मूगा सिल्क होता है जो कि मूगा सिल्क में भी सबसे बड़ा उत्पादक कौन है? वो है असम। और उसके बाद आता है एक मलबरी, मलबरी सिल्क, ठीक है, मलबरी सिल्क में जो है सबसे बड़ा उत्पादक कौन सा है? वो है कर्नाटका, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इसलिए जो यहाँ पर जो है भारत में हम कह सकते हैं कि सभी चार प्रकार के जो रेशम है उनका उत्पादन किया जाता है। और इसके बाद तो थर्ड स्टेटमेंट है ये यहाँ पर गलत दी गई है। ये कहता है असम राज्य में सभी असम जो है वो सभी चारों रेशम में जितने भी चार प्रकार के रेशम है उसमें सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। तो ये जैसे कि हमने देखा कि ये यहाँ पर गलत है क्योंकि टसर सिल्क जो होता है उसका सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? वो है झारखंड। और मलबरी का जो है सबसे बड़ा उत्पाद सबसे बड़ा उत्पादक राज्य जो है वो है कर्नाटका। तो इसलिए थर्ड स्टेटमेंट जो है यहाँ पे गलत दी गई है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा बी, मतलब कि केवल फर्स्ट और सेकेंड स्टेटमेंट यहाँ पर सही दी गई है। सिक्सटी सेकेंड क्वेश्चन को अगर हम देखें तो वो कहता है कि नर्मदा नदी के बारे में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है, ठीक है। नर्मदा नदी जैसे कि हम जानते हैं कि जो ये जो नर्मदा और तापी रिवर जो है ये क्या ये क्या है, ये ये जो है ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर्स हैं, ठीक है। तो अगर नर्मदा नदी के बारे में हमें ये कथन पर विचार करना है और हमें यहाँ पे सत्य वचन को यहाँ पर हमें चुनाव करना है। तो पहला क्या है, पहली स्टेटमेंट क्या है, ये मैकल ये मैकल रेंज मैकल रेंज से निकलती है, ठीक है, it it originates from Maikal range, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट जो है ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। सेकंड क्या है, ये मैकल और महादेव पहाड़ियों के बीच में बहती है, तो ये स्टेटमेंट यहाँ पर गलत दिया गया है। और यहाँ पे थर्ड स्टेटमेंट जो है ये भी सही दिया गया है, ये भारतीय प्रायद्वीपीय प्रायद्वीप की सबसे लंबी नदी है जो अरब सागर में गिरती है, ठीक है। जैसे कि हमने बात की कि ये वेस्ट फ्लोइंग रिवर है तो ये अरब सागर में गिरती है गिरती है।
और ये इंडियन पेनिनसुला की ऐसी सबसे बड़ी नदी है जो कि जो कि अरब सागर में गिरती है। ठीक है तो ये भी थर्ड स्टेटमेंट भी यहाँ पर सही है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा फ़र्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट जो है यहाँ पर सही दिया गया है। ठीक है तो ये ओरिजिनेट कहाँ से होती है? ये मैकल रेंज से होती है। उसमें भी जो अमरकंटक हिल्स है वहाँ से ये ओरिजिनेट होती है। इसका उद्गम स्थल जो है अमरकंटक हिल्स जो है, जो कि मैकल रेंज पर स्थित है, वहाँ से जो है ये निकलती है। और ये विंध्यन माउंटेन और सत्यपुरा सत्य सॉरी सतपुड़ा माउंटेन के बीच से जो होके गुजरती है। विंध्यन और सतपुड़ा के बीच में से होके गुजरती है, ना कि मैकल और महादेव पहाड़ियों के बीच में से बहती है। तो इससे सेकेंड स्टेटमेंट जो है यहाँ पर गलत दिया गया है। सिक्सटी थर्ड क्वेश्चन को हम देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी नदी जो है अमरकंटक पहाड़ियों से निकलती हैं? तो कौन कौन सी ऐसी नदी हैं जो अमरकंटक पहाड़ी से निकलती हैं? तो वो कौन सी हैं जो ए फ़र्स्ट थ्री एंड फाइव, मतलब कि आंसर क्या है इसका? है आंसर है सी, मतलब कि पहली नर्मदा नदी। इसके बाद हम देखेंगे जो सॉरी यहाँ पे सोन नदी होगा, ठीक है, ये सोन नदी है, ठीक है, ये बेटा नहीं है, ये सोन नदी है। और ये जो फिफ्थ है जोहिला नदी, ठीक है, ये भी यहीं से निकलती है अमरकंटक की पहाड़ियों से। तो आंसर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा C one three and five. Sixty fourth question, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है वो सही ढंग से मेल नहीं खाता है? ठीक है, तो इसमें क्या, इसमें कौन सा है? इसमें है डी इसका आंसर है, मतलब कि तालचर। तालचर किसके लिए फेमस है? तालचर जो है ये एक कमर्शियल डिस्ट्रिक्ट है, इंडस्ट्रियल सेंटर है, कहाँ पर है? ओडिशा में है। और ये कोल रिजर्व के लिए, कोयले के लिए जो है यहाँ पे ये जो है तालचर जो है ये जाना जाता है, कोल रिजर्व के लिए जाना जाता है, जो कि ओडिशा में है। ठीक है, इसके बाद sixty fifth question, Pusa bold, Varun, Pitambari निम्नलिखित में से किसकी एक किस्म है? ठीक है, तो ये जो है ये सरसों मतलब कि मस्टर्ड की जो है ये एक किस्म है, पूसा बोल्ड, वरुणा और पीताम्बरी। सिक्सटी सिक्स क्वेश्चन, लेटराइट मिट्टी के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सही है? ठीक है, और हमें जो है सही कथन चुनने हैं, तो यहाँ पर क्या है, आ, इसमें जो है आ, जो सिलिका की उपस्थिति के कारण यह लाल रंग, आ, इसमें ये जो है ये लाल रंग का होता है, तो ये यहाँ पर गलत दिया गया है क्योंकि इसमें सिलिका नहीं, इसमें जो है यहाँ पे आयरन बहुत ज़्यादा होता है, आयरन के ठीक है, जो आयरन जो है उसके कारण से जो इस मिट्टी का रंग जो है वो लाल होता है। ये कम उपजाऊ मृदा है, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। और ये टेपियोका और काजू जैसी नकदी फसलों के लिए उपयुक्त है, ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। और इसके बाद हम देखेंगे फोर्थ स्टेटमेंट क्या है, ये नाइट्रोजन और पोटैश में समृद्ध होता है। ठीक है, तो जैसा कि हम जानते हैं कि जो इंडिया की जितनी भी सॉइल्स है, इंडिया में जितने भी प्रकार की मृदा पाई जाती है उसमें नाइट्रोजन की कमी होती है। ठीक है, तो ये नाइट्रोजन और पोटैश में समृद्ध होता है, ये गलत स्टेटमेंट है। तो आंसर क्या हो जाएगा, टू और थर्ड स्टेटमेंट केवल सही है, तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा बी। ठीक है, तो लेटराइट सॉइल के बारे में अगर हम थोड़ी सी और जानकारी प्राप्त करें तो वो कहता है, तो ये क्या है कि लेटराइट सॉइल जो है ये क्या होता है, ये जो है यहाँ पे इसका निर्माण वहाँ पे होता है, ऐसी स्थिति में होता है जहाँ पे कि जो टेम्परेचर जो होता है वो बहुत हाई होता है और वहाँ पे भारी वर्षा भी होती है। हाई टेम्परेचर और हाई रेनफॉल होनी वहाँ पे बहुत ज़रूरी है, वहीं पर जो है लेटराइट सॉइल का जो है निर्माण होता है।
इसमें क्या होता है, इसमें जो है बहुत सारी जो इसमें जो है एल्यूमिनियम और जो लोहे होते हैं, ठीक है, उनका, इसमें सॉरी, इसमें जो जो मृदा होती है, इसमें जो सिलिका और जो चूना होता है वो लीच हो जाते हैं, उन, उनका जो है निक्षा, निक्षालन हो जाता है, ठीक है, वो लीच हो जाते हैं। और क्या कहते, और यहाँ पे क्या बचता है, यहाँ पे एल्यूमिनियम और जो है आयरन ऑक्साइड जो है वो पीछे बच जाते हैं। इस, और जो यहाँ पे क्योंकि भारी मात्रा में जो लोहा है या फिर आयरन के प्रेजेंस होते हैं, इसी वजह से लेटराइट सॉइल जो है वो लाल रंग का होता है। इस, और ये जो सॉइल है इसमें पोटाश, नाइट्रोजन, ह्यूमस और चूने की, कैल्शियम की जो है, लाइम की जिसको भी हम कहते हैं लाइम की जो है वहाँ यहाँ पे कमी होती है। इसके बाद सिक्सटी सेवेंथ क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है वो सही ढंग से मेल नहीं खाता है। तो आंसर क्या है इसका है सी, गॉटलैंड आइलैंड, ठीक है। तो गॉटलैंड आइलैंड कहाँ पर है, ये जो है ये स्वीडन में स्थित है, बाल्टिक सी में, ठीक है, बोर्नियो में नहीं, ये स्वीडन में बाल्टिक सी में जो है यहाँ पे स्थित है। और ये जो है ये स्वीडन का बहुत ही एक इंपॉर्टेंट पोर्ट है, ठीक है। और नोवाया जेमिला, ठीक है, नोवाया जेमलाया, जेमलाया आइलैंड जो है ये जो है रशिया में लोकेटेड है, आर्कटिक सी में, और ये हमेशा ही जो है बर्फ से ढका रहता है, ठीक है, ये ऑलवेज कवर्ड विद आइस होता है। और जितना भी जो रशिया का जितना भी न्यूक्लियर वेस्ट है, ठीक है, जितना भी रशिया का जो न्यूक्लियर वेस्ट है वो यहीं पर डंप करता है, ठीक है। मुंद्रा आइलैंड कहाँ पे है, ये इंडोनेशिया में है। और हाइब्राइड्स आइलैंड जो है ये स्कॉटलैंड में, स्कॉटलैंड में है, ठीक है। इसके बाद हम 68 क्वेश्चन को देखेंगे। निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि कौन-कौन से यहाँ पर जो कथन है वो सही है। तो यहाँ पर अगर हम देखें तो केवल फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट जो है यहाँ पर सही दिया गया है, ठीक है। फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट तो सही दिया गया है, लेकिन जो सेकंड स्टेटमेंट है 16 अक्टूबर नहीं, ये 16 सितंबर को इंटरनेशनल डे ऑफ ओजोन के रूप में जो है वो मनाया जाता है, ठीक है। तो 16 अक्टूबर नहीं, ये 16 सितंबर है जिसको कि ओजोन ओजोन दिवस के रूप में मनाया जाता है। सिक्सटी नाइन्थ क्वेश्चन की बात करेंगे। निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि कौन कौन से कथन जो है यहाँ पर सही दिए गए हैं। तो नगोया में दो हज़ार दस में आईची लक्ष्य निर्धारित किए गए थे, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। और सेकंड स्टेटमेंट है 2011 से 2020 तक 10 वर्षों की अवधि के लिए आईची लक्ष्य निर्धारित किए गए थे, ये भी स्टेटमेंट सही है। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सी, मतलब कि दोनों स्टेटमेंट यहाँ पर सही दिए गए हैं। सेवेंटी क्वेश्चन की बात करेंगे तो यहाँ पे जो है फाइटो रेमेडिएशन के बारे में बात की गई है और हमें देखना है कि कौन-कौन से कथन जो है फाइटो रेमेडिएशन के बारे में यहाँ पर सही दिए गए हैं, ठीक है। तो it means use of green plants to remove toxic from the environment, ठीक है। तो यहाँ पे इसका उद्देश्य पर्यावरण से विषाक्त के उन्मूलन के लिए हरे पौधों का उपयोग करना है, सही स्टेटमेंट है। सेकेंड स्टेटमेंट भी यहाँ पर सही दी गई है, उपरोक्त उद्देश्य से उपयोग किए जाने वाले हरे पौधे तेजी से बढ़ने वाले पौधे होने चाहिए और water hyacinth and salvinia are used for this purpose, ठीक है। तो इसके लिए कौन कौन से पौधों को यूज किया जाता है, वाटर ह्यासिंथ और सेल्वी, सेल्विनिया का, ठीक है। तो तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा डी, क्योंकि यहाँ पे तीनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे सही दिए गए हैं।
सेवेंटी फ़र्स्ट क्वेश्चन देखेंगे। हाल ही में भारत किस देश को पीछे छोड़ के विदेशी मुद्रा भंडार का चौथा सबसे बड़ा सबसे बड़ा भंडार बन गया है, ठीक है? तो इसमें कौन सा, इसका आंसर है डी मतलब कि रशिया, ठीक है? तो इंडिया ने रशिया को पीछे छोड़ के जो है विश्व का इसके पास जो है चौथा चौथा सबसे बड़ा देश बन गया है फॉरेक्स रिजर्व्स के पैरामीटर में। इसके बाद सेवेंटी सेकेंड क्वेश्चन देखेंगे। उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में पौधों और पेड़ों की विशेषताएँ निम्नलिखित में से कौन सी होती है, ठीक है? ट्रॉपिकल रीजन जो होती है वहाँ पे जो प्लांट्स और ट्रीज होती है उनकी विशेषताओं के बारे में हमें यहाँ पे बताना है। ठीक है तो सबसे पहले क्या है, मोमी पत्ते और फूल होते हैं, वैक्सी लीव्स एंड फ्लावर्स होते हैं, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। उथली जड़ें होती हैं, शैलो रूट्स होती हैं और इनके अट्रैक्टिव फ्लावर्स भी होते हैं। सही, तो ये तीनों ही सही हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा डी। ठीक है, जो ट्रीज एंड प्लांट्स होते हैं ट्रॉपिकल रीजन के, वो उसमें जो है वैक्सी लीव्स होते हैं, वो भी मोमी पत्तियाँ होती हैं और, और जो मोमी पत्ती होती हैं और जो फ्लावर की जो फूल होती है उनकी पंखुड़ी भी जो है बड़ी ही मोमी सी होती हैं, जिससे कि वहाँ पर जो है पानी जो है उन पर ना ठहरे और वो सीधा जो है वो नीचे चले जाए, क्योंकि वहाँ पे जो है बारिश बहुत ज़्यादा होती है तो तो उन, उन पे जो है पानी जो है वो जमे नहीं, वहाँ पे पानी जो है ठहरे नहीं, इस वजह से जो उनकी पत्तियाँ या फिर फूलों की जो पंखुड़ियाँ होती हैं वो बहुत ही ज़्यादा मोमी होती हैं। ठीक है, इस और अगर क्योंकि अगर वहाँ पे बहुत ज़्यादा क्या कहते हैं, अगर वहाँ पे पानी ठहरेगा तो अगर अगर वहाँ पे बहुत ज़्यादा नमी होगी तो इससे क्या होगा, बहुत सारे फंगाई और बैक्टीरिया का जन्म होगा। ठीक है, तो उसके जो तो वहाँ पे फंगाई और बैक्टीरिया ना जन्म लें, ठीक है, तो इसलिए वहाँ पर जो उन जो ट्रॉपिकल रीजन के जो पेड़ पौधे होते हैं उनकी या फिर उनके जो फूल होते हैं उनकी पंखुड़ियाँ जो होती हैं वो बहुत ही मोमी होती हैं, ताकि उसमें से पानी जो है तुरंत फिसल के नीचे चला जाए। और उनकी जो रूट्स होती हैं वो बहुत ही शैलो होती हैं और जितने भी वो मिनरल्स होते हैं, जितने भी जो न्यूट्रिएंट्स होते हैं वो जो है वो टॉप सॉइल से ही, top layer of the soil से ही वो वो प्राप्त करते हैं। और फ्लावर्स उनके वहाँ पे ऐसे होते हैं, जो फूल होते हैं वो ऐसे होते हैं जिससे कि जो एनिमल पॉलिनेटर्स होते हैं, ठीक है, वो अपने को अट्रैक्ट कर सकें। इसलिए जो वहाँ के जो फ्लावर्स होते हैं, जो फूल होते हैं, वो बहुत ही भड़कीले चमकीले रंग के होते हैं, जिससे कि जहाँ वो जितने भी पॉलिनेटर्स हैं उनको अट्रैक्ट कर सकें। इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, सेवेंटी थर्ड क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि कौन-कौन से स्टेटमेंट यहाँ पर सही हैं। कबीरदास भक्ति आंदोलन के की निर्गुण ईश्वर शाखा से संबंधित थे, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। He was disciple of saint Swami Ramanand, ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा C, both one and two statements are correct. Seventy fourth question, supreme court ने फार्म बिल पर एक समिति नियुक्त की गई है, इस समिति में कौन-कौन शामिल है? ठीक है, तो इसमें कौन-कौन शामिल है, इसमें जो है ये चारों ही जो है यहाँ पे शामिल, जितने भी चारों जो चारों व्यक्ति दिए गए हैं, चारों ही शामिल हैं, अशोक गुलाटी, भूपिंदर सिंह मान, प्रमोद जोशी और अनिल घनावत। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा सी, मतलब कि one two three and four. Seventy fifth question, निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि कौन कौन से कथन जो है यहाँ पर सत्य दिए गए हैं। तो पहला है, सूर्य का वातावरण इसकी सतह से अधिक गर्म होता है। Sun's atmosphere is hotter than its surface. तो ये स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। Corona of the sun regularly changes its shape and size. तो जो सन का जो कोरोना होता है वो नियमित रूप से जो है अपना आकार को बदलता रहता है, बिल्कुल ये भी सही स्टेटमेंट है। A day when the sun is farthest from the earth is called perihelion. ठीक है, तो ये यहाँ पे पेरीहीलियन नहीं कहते उसको, उसको क्या कहते हैं? उसको कहते हैं एपीहीलियन। ठीक है, एपीहीलियन उसको कहते हैं। तो यहाँ पे थर्ड स्टेटमेंट जो है वो गलत है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ए, मतलब कि फर्स्ट एंड सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर केवल सही है। ठीक है, तो पेरीहीलियन क्या कहते हैं? जब जहाँ पे जो है सन जो है सबसे अर्थ के पास होता है। ठीक है, तो जैसे अगर हम अगर इसको याद करने के लिए एक ट्रिक है कि जैसे पास होता है, ठीक है, जब पास होता है तो प से पास और प से पेरीहीलियन। ठीक है, तो पास जब अर्थ, जब सन जो है अर्थ के सबसे पास होगा तो क्या होगा? पेरीहीलियन होगा। प से पास होता है, प से पेरीहीलियन होता है। ये एक ट्रिक है जिससे कि आप इसको अच्छे से याद कर सकते हैं। सेवेंटी सिक्स क्वेश्चन की बात करेंगे, जीवाणु प्रतिरोधक क्षमता विकसित करते हैं। ठीक है, जब वे शरीर के अंदर होते हैं, जब वे शरीर के बाहर होते हैं, या फिर दोनों दोनों कंडीशन में, या फिर जीवाणु दवा प्रतिरोध विकसित नहीं करते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा सी, मतलब कि दोनों ए, ए और बी। ठीक है, जीवाणु जो है bacteria develop drug resistance when, जब वो शरीर के अंदर या फिर बाहर होते हैं, वो कभी भी जो है वो किसी भी ड्रग के प्रति जो है प्रतिरोधक क्षमता जो है वो डेवलप कर सकते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा सी। सेवेंटी सेवन क्वेश्चन, निम्नलिखित विकल्पों का सही से मिलान करना है। पेड़ है और उनका किस लिए उपयोग किया जाता है, हमें उससे जो है यहाँ पे इस सूची को मिलान करना है। तो यहाँ पर सबसे पहले क्या है? सबसे पहले है यहाँ पर आ, आ, यहाँ पे सबसे पहले अगर हम बात करें तो सबसे पहले है खैर। खैर का जो है, खैर जो है इस ये कत्था के लिए यूज़ किया जाता है। गुटेल जो है, गुटेल किसके लिए यूज़ किया जाता है? ये मैचवुड के लिए यूज़ किया जाता है। बबूल जो है ये टैनिंग मटेरियल के लिए यूज़ किया जाता है। और कंजो जो है ये प्लाईवुड के लिए जो है इसका यूज़ किया जाता है। तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा two three four and one. यहाँ पे थोड़ा सा अलाइनमेंट में प्रॉब्लम है, please pardon me for that. इसके बाद सेवेंटी एट क्वेश्चन को देखेंगे। सेवेंटी एट क्वेश्चन कहता है आयोडीन परीक्षण का उपयोग किसकी जांच के लिए किया जाता है? ठीक है, iodine test is used to check what. ठीक है, तो इसका आंसर है बी, मतलब कि कार्बोहाइड्रेट्स को की, की, की मात्रा को टेस्ट करने के लिए जो है आयोडीन का जो है इस्तेमाल किया जाता है। सेवेंटी नाइन क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि कौन कौन से कथन जो है यहाँ पर सत्य दिए गए हैं। ठीक है, तो पहला क्या है, कि केवल प्राथमिक और माध्यमिक भूकंप तरंगे लहर की दिशा में समानांतर कंपन करती हैं। Only primary and secondary earthquake waves vibrate parallel to the direction of the wave. ठीक है, तो ये स्टेटमेंट जो है यहाँ पर गलत दिया गया है। इसके बाद हम देखेंगे नेक्स्ट स्टेटमेंट, एस वेव जो होता है the shadow of the sorry the shadow zone of S wave is larger than that of P waves. तो ये यहाँ पर सही दिया गया है, तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा बी, क्योंकि केवल सेकंड स्टेटमेंट जो है यहाँ पर सही दिया गया है। केवल जो प्राइमरी वेव्स होती हैं वही जो है वो, वो कैसे वाइब्रेट करती हैं, वो पैरेलल करती हैं जितनी जो वेव की डायरेक्शन होती है उसके। बाकी जितनी भी जो, जो तीनों वेव्स होती हैं वो किसके, वो जो है वो जो वेव की डायरेक्शन जो होती है उसके परपेंडिकुलर जो है वो ट्रैवल करती हैं। ठीक है, तो इसलिए फर्स्ट स्टेटमेंट जो है यहाँ पे गलत दिया गया है। इसके बाद एटीएथ क्वेश्चन की बात करेंगे, अमिट चुनावी स्याही में प्रयुक्त रसायन कौन सा है? ठीक है, जो, जो कि जब हम जब भी हम वोट करने जाते हैं तो हमारे हाथ में एक इंक लगा दी जाती है। ठीक है, तो उसमें कौन सा केमिकल या फिर कौन सा रसायन जो है उसका उपयोग होता है? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है बी, मतलब कि सिल्वर नाइट्रेट। एटी फर्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन सा कथन राज्य नीति के निर्देशक सिद्धांतों के बारे में सही नहीं है? Directive principles of state policy की बात की गई है। ठीक है, तो इसमें से उसके, उसके बारे में कौन सी कथन जो है वो सही नहीं है ये हमें बताना है। तो इसमें क्या है, इसमें है सी, ये केंद्र और राज्य सरकार के लिए निर्देश है किंतु स्थानीय सरकारों के लिए नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पे ये गलत है क्योंकि ये जो है, ये जो डायरेक्टिव्स हैं, ये जो नीति निर्देश हैं, ये central government, state government, local government सभी के लिए जो है सभी पर लागू होती है। ठीक है, और डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स जो होते हैं ये नॉन जस्टिसिएबल इन नेचर होते हैं, मतलब कि अगर इन, अगर ये फुलफिल नहीं होते हैं तो कोई भी व्यक्ति जो है इसके खिलाफ जो है कोर्ट में नहीं जा सकता है। इसके बाद एटी सेकेंड क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन से अनुच्छेद अस्पृश्यता के उन्मूलन से संबंधित है? ठीक है, अनटचेबिलिटी से। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा ए, मतलब कि सॉरी, इसका, इसका आंसर है ए, मतलब कि अनुच्छेद सेवनटीन्थ। ठीक है, मत, अनुच्छेद आर्टिकल नंबर सेवनटीन। ठीक है, आ, तो ए तो जैसे कि हम लोग जानते हैं कि आर्टिकल 17 तो अनटचेबिलिटी से जो रिलेटेड है ही है, इसके साथ साथ जो आर्टिकल 15(2 है ये भी अनटचेबिलिटी से रिलेटेड है, क्योंकि आर्टिकल नंबर 15(2 क्या कहता है, ठीक है, तो जो, जो अनुच्छेद 15 है, क्या पंद्रह दो है, वो कहता है कि उसके अनुसार कोई भी नागरिक जो है केवल धर्म, जाति, लिंग, जन्म स्थान या इनमें से कोई भी आधार पर दुकानों, सार्वजनिक रेस्तरां, होटल और सार्वजनिक मनोरंजन के स्थानों या कुओं, टैंकों, स्नान घाटों, सड़कों और सार्वजनिक रिसोर्ट के उपयोग के लिए उपयोग के लिए उपयोग से वंचित नहीं किया जा सकता है। ठीक है, तो ये भी कहीं ना कहीं जो है अनटचेबिलिटी के लिए जो है ये कहा के, के बारे में बोलता है। तो ये सभी स्थान सरकारी या प्राइवेट कोई भी हो सकते हैं, तो इसलिए जो है इस प्रकार से जो है अनुच्छेद पंद्रह दो भी अस्पृश्यता अनटचेबिलिटी के उन्मूलन में सहायक है। तो यहाँ पे जो है आंसर क्या होगा? आंसर होगा डी, ए और सी दोनों। ठीक है, अनुच्छेद 17 भी और अनुच्छेद पंद्रह दो भी। ठीक है, तो ये दोनों ही अनटचेबिलिटी के इरेडिकेशन से रिलेटेड हैं। एटी थर्ड क्वेश्चन अब हम देखेंगे, संविधान के किस भाग में राज्य को पिछड़े वर्ग के आरक्षण के लिए विशेष प्रावधान करने का अधिकार है? तो इसका आंसर क्या है? आंसर है इसका आर्टिकल सिक्सटी सिक्सटीन फोर। ठीक है, ये जो आर्टिकल सिक्सटीन फोर है रे राज्य को आरक्षण के लिए विशेष प्रावधान करने का अधिकार देता है और नागरिकों के सभी और नागरिकों के किसी भी पिछड़े वर्ग के पक्ष में नियुक्तियां या पद जो राज्य के विचार में राज्य सृजित रोजगार अवसरों में पर्याप्त रूप से प्रतिनिधित्व नहीं करते हैं, उनको जो है कहता है कि उनके लिए आप रिजर्वेशन दे सकते हैं। तो इसका अनुच्छेद कौन सा होगा? अनुच्छेद 16 फोर होगा। एटी फोर्थ क्वेश्चन की बात करेंगे, निम्नलिखित में से कौन संविधान की संघीय विशेषता नहीं है? फेडरल फीचर कौन सा नहीं है ये? तो इसमें इसमें कौन सा है? इसमें है सी, संविधान का लचीलापन, या फिर या फिर हम कह सकते हैं फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन। ये जो है ये एक फेडरल फीचर नहीं है। फेडरल फीचर कौन कौन से हैं? डुअल पॉलिटी है, रिटन कॉन्स्टिट्यूशन है जो हमारा जो लिखित संविधान है, शक्तियों का जो विभाजन है, सर्वोच्चता, जो सुप्रीमेसी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है, रिजिड कॉन्स्टिट्यूशन है, इंडिपेंडेंट जुडिशरी है, बाई कैमरलिज्म है, यही केवल फेडरल फीचर्स हैं। बाकी बहुत सारे जो हैं यूनिटरी फीचर्स भी हैं। तो ये जो फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन है ये एक यूनिटरी फीचर है, ना कि एक फेडरल फीचर है। एटी फिफ्थ क्वेश्चन देखेंगे, विधान परिषद बनाने या समाप्त करने की शक्ति किसके पास निहित है? ठीक है, तो इसमें कौन है? ये है पार्लियामेंट, मतलब कि संसद के पास। ठीक है, तो आंसर क्या हो जाएगा? बी हो जाएगा। एटी सिक्स क्वेश्चन, कौन सा विकल्प जो है सही ढंग से मेल नहीं खाता है? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है ए, सेकेंड शेड्यूल, कैबिनेट मंत्रियों के पद और विशेषाधिकार। ठीक है, तो तो सेकेंड शेड्यूल जो है ये किससे, ये किससे संबंधित है? सेकेंड शेड्यूल में जो है ये बहुत सारे जो ये आ, कई सारे ऐसे पद हैं जिनके इमोल्यूमेंट्स मतलब कि सैलरी, प्रिविलेजेस और उनके अलाउंसेस से संबंधित है। किस किस के? जिसमें कि प्रेसिडेंट और गवर्नर ऑफ स्टेट आते हैं, स्पीकर ऑफ और deputy speaker of the Lok Sabha आते हैं, और जितने भी विधानसभा होते हैं उनके स्पीकर, डिप्टी स्पीकर सभी इसमें इंक्लूड किए जाते हैं। राज्यसभा और जितने भी विधान परिषद होते हैं उनके स्पीकर और डिप्टी सॉरी चेयरमैन और डिप्टी चेयरमैन भी इसमें इंक्लूडेड होते हैं। जजेस of supreme court and high court के बारे में कहा गया है और controller and auditor general of India को इसमें इंक्लूड किया गया है। इन सभी पदों के जितने भी इमोल्यूमेंट्स होते हैं, सैलरी होती है, अलाउंसेस क्या क्या दिए जाएंगे, उनको क्या क्या प्रिविलेजेस दिए जाते हैं, उनके बारे में सेकेंड शेड्यूल हमें बताता है, दूसरी अनुसूची हमें बताती है। इसके बाद हम एटी सेवेंथ क्वेश्चन पे आएँगे। संसद के चुनावों के संबंध में, चुनाव विवादों के संबंध में याचिका कहाँ पर दायर की जा सकती है? ठीक है, तो इसमें क्या है, इसमें है, इसमें इसका आंसर है, इसका आंसर है बी, मतलब कि उच्च न्यायालय में। ठीक है, तो अगर कोई भी, अगर इन रेस्पेक्ट, अगर कोई किसी भी संसद या फिर राज्य विधानसभा के चुनाव से संबंध में अगर कोई भी चुनाव से संबंधित अगर याचिका जो है उच्च न्यायालय में जो है दायर की जा सकती है। और राष्ट्रपति और उपराष्ट्रपति के कार्यालय के चुनाव के संबंध में ऐसी याचिकाएँ केवल जो है वो सुप्रीम कोर्ट में ही दायर की जा सकती है। ठीक है, तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा बी, मतलब कि उच्च न्यायालय। इसके बाद हम 88 क्वेश्चन पे आएँगे और वो कहता है निम्नलिखित कथनों पर अब विचार करना है और हमें देखना है कि कौन-कौन से स्टेटमेंट यहाँ पर सही दिए गए हैं। तो पहला स्टेटमेंट क्या है? पहला स्टेटमेंट है वित्तीय आपातकाल से संबंधित उद्घोषणा को इसके जारी होने की तारीख से एक महीने के भीतर अनुमोदित कर देना चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे एक महीने नहीं, ये कितने महीने है? ये दो महीने में अनुमोदित करना चाहिए। तो फर्स्ट स्टेटमेंट जो है यहाँ पे रॉन्ग हो गई है। सेकेंड स्टेटमेंट देखेंगे, संसद द्वारा अनुमोदित किए जाने के बाद वित्तीय आपातकाल अधिकतम तीन वर्षों तक जारी रह सकती है। ठीक है, तो यहाँ पे जो है इसकी कोई भी टाइम लिमिट जो है यहाँ पे नहीं दिया गया है, कोई भी मैक्सिमम पीरियड जो है यहाँ पे नहीं दिया गया है, तो इसलिए ये भी स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा डी, और क्योंकि यहाँ पे दोनों ही। नेक्स्ट is eighty ninth question और यहाँ पे टू लिस्ट दी गई है जिसको क्या हमें मैच करना है। तो आर्टिकल 371 ए ये किससे रिलेटेड है? ये रिलेटेड है नागालैंड से। आर्टिकल 371 आई जो है गोवा से रिलेटेड है। 371 जे जो कि कर्नाटका से रिलेटेड है और 371 एफ जो कि सिक्किम से रिलेटेड है। तो आंसर क्या हो जाएगा? हमारा हो जाएगा B two three one and four. Ninetieth question, संसदीय विशेषाधिकारों का लाभ किनके द्वारा उठाया जा सकता है? ठीक है, तो parliamentary privileges are enjoyed by whom. ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा D one two and four. इसमें राष्ट्रपति इंक्लूडेड नहीं होता है। ठीक है, पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस जो है वो राष्ट्रपति को नहीं मिलते हैं। हालाँकि जो है पार्लियामेंट का, का अगर हम देखें तो जो है पार्लियामेंट का हिस्सा तो होता है, लेकिन उसको जो है राष्ट्रपति को पार्लियामेंट्री प्रिविलेजेस जो हैं वो आ, वो नहीं मिलते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा डी, मतलब कि वन टू एंड फोर। इसके बाद नाइन्टी फर्स्ट क्वेश्चन हम देखेंगे। नाइन्टी फर्स्ट क्वेश्चन जो है, किस परिस्थिति में संसद राज्य सूची में शामिल विषय पर कानून बना सकती है? तो कौन-कौन सी स्थिति होती है? वो होती है राष्ट्रीय आपातकाल के दौरान, बिल्कुल ठीक है, ड्यूरिंग नेशनल इमरजेंसी। ठीक है, इसके बाद अगर हम देखें, ठीक है, तो यहाँ पे ये फाइनेंशियल इमरजेंसी के दौरान जो है ऐसे कोई भी लॉज नहीं बना सकती। प्रेसिडेंट रूल के दौरान बनाया जा सकता है। When Rajya Sabha passes such resolution तब भी बनाया जा सकता है जब राज्यसभा जो है इससे संबंधित प्रस्ताव पारित करे, या फिर जो है किसी इंटरनेशनल ट्रीटी को इफेक्ट देने के लिए, ठीक है, को प्रभावित करने के संबंध में भी जो है जो संसद है वो किसी भी स्टेट लिस्ट पर जो है कानून बना सकती है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा सी, मतलब कि one, three, four and five. Ninety second question, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है सही ढंग से मेल नहीं खाता है? ठीक है, तो इसमें आंसर क्या होगा? इसमें आंसर होगा सी, नरसिम्हन समिति। नरसिम्हन समिति जो है वो बैंकिंग रिफॉर्म्स के लिए, ठीक है, जो कि बैंकिंग रिफॉर्म्स के लिए जो है इसको बनाई गई थी, बैंकिंग रिफॉर्म्स के लिए, ठीक है। तो ये आ, ये जो है एग्रीकल्चर क्रेडिट सिस्टम के लिए नहीं, बैंकिंग रिफॉर्म्स के लिए इसका इसका गठन किया गया था। नाइन्टी थर्ड क्वेश्चन अब हम देखेंगे और वो कहता है राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के बारे में निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि कौन-कौन से कथन जो है इसमें से सही हैं। तो इसमें जो फर्स्ट स्टेटमेंट है, इसका अध्यक्ष सॉरी इसका इसका अध्यक्ष जो है राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। और सेकंड स्टेटमेंट है, इसके सदस्यों के वेतन और अन्य सेवा शर्तें राष्ट्रपति द्वारा निर्धारित की जाती हैं, ठीक है। तो सेकंड स्टेटमेंट जो है ये गलत है, क्योंकि ये जो है ये केंद्र सरकार जो है इनकी सैलरीज या फिर जितनी भी अदर सर्विस कंडीशन जो है ये ये प्रेसिडेंट नहीं निर्धारित करते हैं, ये जो है केंद्र सरकार द्वारा निर्धारित किया जाता है। तो आंसर हो जाएगा ए, मतलब कि केवल वन। इसके बाद हम नाइन्टी फोर्थ क्वेश्चन पे आएँगे और नाइन्टी फोर्थ क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है वो सही ढंग से मेल नहीं खाता है। तो इसमें क्या है, इसका आंसर है यूपनिया, ठीक है, ठीक है, यूपनिया जो है सी जो है इसका सही आंसर है, क्योंकि यूपनिया क्या होता है, यूपनिया जो है ये होता है एक नॉर्मल ब्रीदिंग का, नॉर्मल ब्रीदिंग को कहते हैं, ठीक है। जो हम नॉर्मल जो हम सांस लेते हैं उसको ही यूपनिया कहा जाता है। तो नॉर्मल ब्रीदिंग रेट को क्या कहते क्या कहते हैं, यूपनिया कहते हैं। बाकी जितने भी स्टेट में, बाकी जितने भी पेयर्स हैं वो करेक्टली मैच हैं। और इंक्रीज्ड ब्रीदिंग रेट को अगर हम बात करें, ठीक है, इसको तो इसको क्या कहते हैं, इसको कहते हैं हाइपर हाइपर इपनिया, ठीक है, हाइपर इपनिया। तो इसलिए ये आंसर क्या हो जाएगा, इसका सी हो जाएगा। नाइन्टी फिफ्थ क्वेश्चन, निम्न में से कौन कौन एक रक्त वाहिका को रक्त की आपूर्ति करता है? Which of the following supplies blood to a blood vessel, ठीक है, ब्लड ब्लड कौन ब्लड वेसल तक लेके जाता है, वो होता है वैसा वेसोरम, ठीक है, वासा वेसोरम, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा ए। इसके बाद 96 क्वेश्चन, लिम्फोसाइटों के उत्पादन में निम्नलिखित में से कौन से अंग संबंधित हैं? जैसे कि हमने लिम्फ्स की बात की थी, लिम्फ्स जो है वो लिम्फोसाइट को फॉर्म करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इसमें लिम्फोसाइट को और कौन-कौन से ऐसे एरियाज हैं जो कि लिम्फोसाइट्स को के प्रोडक्शन से जो है संबंधित हैं। तो इसमें क्या होता है, लिम्फोसाइट्स जो होते हैं वो कहाँ पर डेवलप होते हैं, वो थाइमस और बोन मैरो में जो है यहाँ पे जो है वो डेवलप होते हैं। इसके साथ साथ जो टी सेल्स हैं, बी सेल्स बी सेल्स होते हैं ये भी लिम्फ नोड, ये, ये जो है लिम्फ नोड और स्प्लीन द्वारा जो है ये इन, इनका निर्माण किया जाता है। और टी सेल्स जो होते हैं ये प्रोड्यूस कहाँ पे होते हैं और मैच्योर, ये प्रोड्यूस होते हैं और मैच्योर कहाँ होते हैं, वो थाइमस ग्लैंड में होते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सी, मतलब कि one two three and four, ठीक है। Spleen, lymph node, thymus, bone marrow, ये सभी जो है लिम्फोसाइट के उत्पादन में जो है ये सभी अंग जो है उन, जो है उससे संबंधित हैं। इसके बाद हम बात करेंगे नाइन्टी सेवेंथ क्वेश्चन की। ओरल रिहाइड्रेशन समाधान में मुख्य रूप से शामिल क्या होता है? जैसे कि बच्चों को जब आ, उल्टी हो जाती है, दस्त हो जाते हैं, तो उनको ओ आर एस का घोल पिलाया जाता है। तो इसका जो है इसमें मेनली क्या होता है, ठीक है, इस, इसका मुख्य रूप से इसमें क्या शामिल होता है तो उसको हमें बताना है। तो उसका आंसर क्या है, केवल one and two, sodium and potassium इसमें होता है, ठीक है, मुख्य रूप से। तो आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा ए। नाइन्टी एट्थ क्वेश्चन, रीसा किस राज्य की पारंपरिक पोशाक है? ठीक है, तो रीसा कौन से राज्य की पारंपरिक पोशाक है, वो है डी, त्रिपुरा की। ठीक है, इसके बाद हम नाइन्टी नाइन्थ क्वेश्चन देखेंगे। डिजिटल भुगतान सूचकांक किसके द्वारा जारी किया जाता है? Digital payment index is released by whom? इसका आंसर है C, Reserve Bank of India. Hundred question, दिल की धड़कन को किसके द्वारा नियंत्रित किया जाता है? ठीक है, heart beat is controlled by which part of the of our body body which part of our body? ठीक है, तो इसका आंसर है बी, मतलब कि सेंट्रल नर्वस सिस्टम द्वारा। ठीक है, हार्ट बीट हमारा कौन कंट्रोल करती है, वो करती है सेंट्रल नर्वस सिस्टम। ठीक है, तो अगर हम बात करें जो पूरा नर्वस सिस्टम जो होता है वो दो पार्ट में होता है, सेंट्रल नर्वस सिस्टम होता है, पेरिफेरल नर्वस सिस्टम होता है। उसके बाद पेरिफेरल नर्वस सिस्टम के भी कई सारे पार्ट्स होते हैं, तो लेकिन हार्ट बीट जो होता है वो कौन से, वो, वो जो है सेंट्रल नर्वस सिस्टम के द्वारा ही जो है कंट्रोल किया जाता है। हंड्रेड एंड फर्स्ट क्वेश्चन की बात करेंगे, इसमें असर्शन और रीजन वाला है। सोडियम दिल की बीमारी का खतरा बढ़ाता है, ये असर्शन बिल्कुल सही है। सेकंड, इसका रीजन क्या दिया गया है, सोडियम रक्त वाहिकाओं में रक्त की मात्रा को बढ़ाता है। ठीक है, ये भी स्टेटमेंट जो है यहाँ पर सही दिया गया है। तो यहाँ पे आंसर क्या होगा, ए होगा। ए और आर दोनों सत्य हैं और आर जो है वो एक ही सही से व्याख्या भी करता है। तो सोडियम जो है शरीर में जल प्रतिधारण की को बढ़ाता है। ठीक है, अब जैसे कि हम जानते हैं कि जैसे सोडियम क्या होता है, सोडियम जो होता है खाने के जो हम नमक लेते हैं उसमें सोडियम होता है। और, और, और देखा गया है कि जैसे कि जब हम लोग सॉल्ट बहुत ज़्यादा खा लेते हैं तो हमारी बॉडी में जो है वाटर रिटेंशन भी बहुत ज़्यादा होता है। हमारे बॉडी में ना पानी जो है हम कह सकते हैं पानी का रिटेंशन या फिर पानी जो है वो बहुत ज़्यादा होता है। तो कई बार हमें ब्लोटेड फील होता है, हमें फूला फूला सा लगता है, क्योंकि हमारे अंदर पानी बहुत ज़्यादा जो है वो रिटेन करता है, क्योंकि जो नमक जो होता है वो पानी जो है वो बहुत ज़्यादा सोखता है। ठीक है, तो इसलिए हमारे बॉडी में भी जो जल की मात्रा जो है वो ज़्यादा बढ़ जाती है। तो सोडियम क्या करता है, वो हम वो बॉडी में जो है वाटर रिटेंशन को बढ़ाता है और इसी कारण से क्या होता है, जब हम ज़्यादा वो सोडियम का इंटेक कर लेते हैं तो जो ब्लड स्ट्रीम में जो वाटर है वो जो है वो ठीक ढंग से नहीं पहुंच पाता। ठीक है, सोडियम शरीर में जल प्रतिधारण को बढ़ाता है और पानी में सोडियम के उच्च स्तर के कारण जो रक्त वाहिकाओं से प्रवाहित होता है, जो बदले में रक्त वाहिकाओं में रक्त की कुल मात्रा को बढ़ा देता है। और जो रक्त वाहिकाएँ होते हैं, जो ब्लड वेसल्स होते हैं, उनके माध्यम से अधिक रक्त प्रवाह के साथ ही रक्तचाप हमारा जो है वो बढ़ जाता है, ब्लड प्रेशर जो है वो बढ़ जाता है। तो इसलिए जो है यहाँ पे कथन भी सही दिया गया है और रीजन भी इसका सही दिया गया है। इसके बाद हंड्रेड एंड सेकेंड क्वेश्चन को देखेंगे। ईसीजी में टी वेव क्या प्रतिबिंबित करता है? ठीक है, टी वेव जो होता है ईसीजी में उससे हमें क्या दिखता है, वो, वो जो है वो क्या उस, उससे क्या रिफ्लेक्ट होता है, उससे होता है वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन को जो है वो दर्शाता है, वेंट्रिकुलर रिपोलराइजेशन को। इसके बाद हंड्रेड एंड थर्ड क्वेश्चन को देखेंगे। निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि कौन-कौन से कथन यहाँ पर सही दिए गए हैं। पहला स्टेटमेंट क्या है, Eccrine sweat glands are distributed all over the body and mainly secrete water and electrolytes through the surface of the skin. ठीक है, तो ये स्टेटमेंट यहाँ पर सही दिया गया है कि एक्रिन पसीने की ग्रंथियों को पूरे शरीर में विस्तारित करता है और मुख्य रूप से त्वचा की सतह के माध्यम से पानी और इलेक्ट्रोलाइट्स स्रावित करता है। एपोक्राइन पसीने की ग्रंथियां बालों की नहरों, जो बालों के जो कैनाल्स होते हैं, ठीक है, के माध्यम से तैलीय पदार्थ का स्राव करती है। तो ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है और आंसर हो जाएगा सी, मतलब कि फर्स्ट एंड सेकंड दोनों ही स्टेटमेंट जो है यहाँ पर सही हैं। तो हमारे स्वेट ग्लैंड्स क्या होते हैं? स्वेट ग्लैंड्स होते हैं जो कि पसीने की ग्रंथियां होती हैं। ये हमारी जो बॉडी है, जो हमारी जो, जो हमारी जो बॉडी है, जो हमारा जो शरीर है, उसके तापमान को नियंत्रित करने का काम करती है। ठीक है, इस और जो स्वेट ग्लैंड, जो स्वेट ग्लैंड्स होते हैं वो तीन प्रकार के होते हैं। एक होता है, ठीक है, एक होता है एक्राइन जो कि यहाँ पे लिखा है, दूसरा होता है एपोक्राइन, ठीक है, और एक और इसके, ठीक है, तो जो एक्राइन स्वेट ग्लैंड्स होते हैं ये तो जो है ये हमारे ऑल ओवर द बॉडी होते हैं, पूरे शरीर में होते हैं। जैसे कि हम देखते हैं कि हमारे पूरे शरीर से जो है स्वेट निकलता है, तो एक्राइन ग्लैंड्स स्वेट ग्लैंड्स वो होते हैं जो कि हमारे पूरे शरीर में होता है। ठीक है, और जो एपोक्राइन स्वेट ग्लैंड्स होते हैं ये जो ये उन ये उन जगह होता है जहाँ पे कि हमारे जो बाल होते हैं वो बहुत ज़्यादा होते हैं, जैसे कि हमारे आर्मपिट्स हो गए, इन जगहों पर जो है यहाँ पे जो है एपोक्राइन स्वेट ग्लैंड्स होते हैं। तो यहाँ पे ये दोनों ही स्टेटमेंट सही दी गई हैं, तो आंसर क्या होगा, बोथ वन एंड टू। हंड्रेड एंड फोर्थ क्वेश्चन को देखेंगे। निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि इसमें से कौन से कथन जो है यहाँ पर सही दिए गए हैं। तो पहला क्या है, फ्लोएम किसी पेड़ छाल की सबसे भीतरी परत होती है। Phloem is the inner most layer of the bark. ठीक है, ये स्टेटमेंट बिल्कुल यहाँ पे सही दिया गया है। सेकंड है, फ्लोएम मिट्टी से पत्तियों और तनों तक पानी और पोषक तत्वों के परिवहन में सहायक होता है। ठीक है, तो ये यहाँ पे स्टेटमेंट गलत दिया गया है। तो आंसर क्या होगा, आंसर होगा केवल वन, मतलब कि A is the right answer. ठीक है, फ्लोएम क्या होता है, फ्लोएम होता है जो कि जो कि जो कि पादप में जो घुलनशील कार्बनिक यौगिक यौगिक पदार्थ होते हैं, ठीक है, जो जितने भी सॉल्युबल ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं, उनको पत्तियों से लेके दूसरे जो जितने भी प्लांट्स के जो दूसरे पार्ट्स होते हैं, वहाँ तक पहुँचाने का काम करता है। तो एक प्रकार से हम कह सकते हैं कि जो पत्तियों में जो फ़ूड बन रहा है, और जो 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 कार्बनिक, जो ऑर्गेनिक कंपाउंड है, जो फ़ूड बना रही है पत्तियाँ, उनको डिफरेंट डिफरेंट बॉडी के प्लांट्स के पार्ट में पहुँचाने का काम कौन करता है, वो फ्लोएम करता है। तो यहाँ पे हम इस तरीके से जैसे फ्लोएम है, ठीक है, तो अगर हम बात करें तो फ, ठीक है, ये फ से शुरू हो रहा है और फ़ूड, ठीक है, ये भी एफ़ से शुरू हो रहा है। तो इस प्रकार से हम इसको रिलेट करके याद कर सकते हैं कि जो फ्लोएम का काम क्या होता है कि वो पत्ती से लेके जो डिफरेंट बॉडी सॉरी जो डिफरेंट प्लांट्स के पार्ट्स हैं वहाँ तक क्या पहुँचाता है, वो फ़ूड को पहुँचाता है, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा ए। इसके बाद हंड्रेड एंड फिफ्थ क्वेश्चन को देखेंगे, कौन सा विकल्प जो है वो सही ढंग से मेल नहीं खाता है। तो आंसर क्या है, आंसर है इसका सी, ऑर्निथोफिली, ठीक है। तो ये पॉलिनेशन बाय एनिमल्स नहीं होता, ये पॉलिनेशन बाय बर्ड्स होता है। जो जो जितने भी पक्षी होते हैं उनके द्वारा जो पॉलिनेशन होता है या परागण होता है उसको ऑर्निथोफिली कहते हैं, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सी। इसके बाद हम लोग हंड्रेड एंड सिक्स क्वेश्चन को देखेंगे, जल गैस का मिश्रण किनको मिलाकर बनता है। तो इसका आंसर होगा सी, मतलब कि टू एंड थ्री, मतलब कि कार्बन मोनोऑक्साइड एंड हाइड्रोजन, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सी। हंड्रेड एंड सेवेंथ क्वेश्चन, एक आदर्श ईंधन के लिए निम्न में से किस में से क्या आवश्यकताएँ हैं, ठीक है। हाई कैलोरिफिक वैल्यू होनी चाहिए या फिर हैव लो इग्निशन होना चाहिए, ठीक है। तो इसमें दोनों ही होना चाहिए, कैलोरिफिक सॉरी कैलोरिफिक वैल्यू भी इसकी हाई होनी चाहिए और इग्निशन इग्निशन का जो तापमान है वो कम होना चाहिए, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सी। इसके बाद हंड्रेड एंड एट क्वेश्चन को देखेंगे, जर्मन सिल्वर में निम्न में से कौन सा धातु जो है वो शामिल नहीं होता है। तो इसका आंसर है सी, मतलब कि लेड इसमें से, सीसा इसमें नहीं होता है जर्मन सिल्वर में। जर्मन जर्मन सिल्वर जो होता है इसमें सिक्सटी परसेंट क्या होता है वो होता है कॉपर। इसके बाद ट्वेंटी परसेंट इसमें क्या होता है वो होता है जिंक, ठीक है। और इसके बाद बचा हुआ ट्वेंटी परसेंट क्या होता है वो होता है निकल, ठीक है। तो यह इसमें जो है लेड बिल्कुल भी नहीं होता है, सीसा जो है वो बिल्कुल भी नहीं होता है। हंड्रेड एंड नाइन्थ क्वेश्चन देखेंगे और उसमें जो है यहाँ पे दो लिस्ट दी गई है जिसको कि हमें मैच करना है, ठीक है। तो यहाँ पे मेटल दिया गया है और उसके कौन-कौन से अयस्क होते हैं हमें उससे जो है इसको यहाँ पर मैच करना है। तो सबसे पहले क्या है, सबसे है मर, मरकरी। मरकरी का जो है और कौन सा होता है वो होता है गलीना, ठीक है। आयरन का क्या होता है सिनाबार, कोबाल्ट का साइट्राइट और लेड का स्मेलाइट, ठीक है। तो यहाँ पे जो है ये, ये चारों ही जो है एकदम सही से मैच किए गए हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा वन टू थ्री फोर, मतलब कि डी जो है हमारा ये सही जवाब है।
हंड्रेड एंड टेंथ क्वेश्चन भी जो मैच द फॉलोइंग वाला क्वेश्चन है और यहाँ पे जो है इस यहाँ पे कुछ केमिकल दिए गए हैं और उन वो किस लिए यूज़ किया जाता है हमें उससे जो है मैच करना है। तो सबसे पहले अगर हम बात करें तो सल्फर डाइऑक्साइड, सल्फर डाइऑक्साइड जो है ये एक ब्लीचिंग एजेंट है, ठीक है। इसके बाद अगर हम देखें एलम, एलम किस लिए यूज़ होता है, एलम जो है वो लेदर इंडस्ट्री में यूज़ किया जाता है। एल्यूमिनियम सल्फेट जो है ये फायर एक्सटिंग्विशर में यूज़ किया जाता है और आयोडीन जो है ये एक एंटीसेप्टिक के रूप में इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा, one four two and three is the right answer. इसके बाद हम हंड्रेड एंड इलेवेंथ क्वेश्चन को देखेंगे। निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि कौन-कौन से स्टेटमेंट यहाँ पर सही है, करेक्ट है। तो बर्फ के पिघलने से बचने के लिए जेलेटिन का उपयोग किया जाता है, ठीक है। जेलेटिन का इस्तेमाल किया जाता है ताकि बर्फ जो है उसको पिघल, उसको उस, वो जो है कि उस वो बर्फ को पिघलने से बचाने के लिए, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट बिल्कुल सही है। जब सूखी बर्फ को गर्म किया जाता है तो इसे सीधे गैस में बदल जाता है, ठीक है। When dry ice is heated it is directly converted into gas, ठीक है। ये स्टेटमेंट भी बिल्कुल सही है। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा सी, मतलब कि फर्स्ट एंड सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर दोनों ही यहाँ पर सही दिए गए हैं। हंड्रेड एंड ट्वेल्थ क्वेश्चन, किस प्रक्रिया से क्रीम को दूध से अलग किया जाता है, ठीक है। तो उस, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं, उसको कहते हैं हम लोग सेंट्रीफ्यूगेशन, मतलब कि A is the right answer, centrifugation कहते हैं। इसके बाद हंड्रेड एंड थर्टीन क्वेश्चन, इसमें दो लिस्ट दी गई है, यहाँ पे हमें मैच करना है। और यहाँ पे अगर हम बात करें तो आ, यहाँ पे कलर ऑफ फायरवर्क्स, ठीक है, यहाँ पे जो हमारे जो पटाखे होते हैं, ठीक है, उसका रंग किस धातु के कारण कौन सा रंग आ, होता है, ये इससे हमें जो है मैच करना है। तो अगर हम येलो की बात करें, ठीक है, तो येलो जो है ये येलो कलर जो है ये किससे होता है, ये सोडियम के कारण जो होता है, ठीक है। अगर पटाखे में सोडियम है तो उससे क्या होगा, येलो कलर जो है, येलो कलर का जो हमें जब पटाखा फूटेगा तो हमें येलो कलर का दिखेगा। इसी तरह अगर ग्रीन है तो बेरियम की वजह से होता है, ठीक है, और रेड किसकी वजह से होता है, वो स्ट्रॉन्टियम की वजह से होता है, और ब्लू जो होता है वो कॉपर की वजह से होता है। तो हमारा आंसर क्या हो गया, थ्री फोर वन इन टू, मतलब कि बी जो है हमारा यहाँ पे सही जवाब है, ठीक है। इसके अलावा जो है अगर हम बात करें तो और भी बहुत सारे कलर्स हम देखते हैं पटाखों में, जैसे कि ऑरेंज, ठीक है। ऑरेंज किस कारण से होता है, ऑरेंज जो होता है ये होता है कैल्शियम के कारण से। अगर पटाखे में कैल्शियम डाला गया है तो किस कारण, तो किस किस कलर का पटाखा फूटेगा, वो होगा ऑरेंज, ठीक है। येलो की बात हमने कर ली, ग्रीन की बात कर ली, ब्लू की बात कर ली। अगर हम पर्पल की बात करें, ठीक है, पर्पल किस कारण से होता है, ये कॉम्बिनेशन होता है स्ट्रॉन्टियम और कॉपर का, ठीक है, स्ट्रॉन्टियम प्लस कॉपर, इन दोनों की वजह से क्या होता है, पर्पल कलर आ, निकलता है। इसके बाद अगर हम देखें सिल्वर कलर, सिल्वर कलर के पटाखे का कारण क्या होता है, white hot magnesium and aluminium होता है। और इस तरह अगर वाइट की बात करें तो मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम और टाइटेनियम की वजह से जो है ये वाइट कलर प्रोड्यूस होता है।
हंड्रेड एंड फोर्टीन क्वेश्चन, अंधेरे में चमकने वाली सामग्री में प्रयुक्त रसायन कौन सा होता है? ठीक है, तो इसमें कौन सा होता है? ये होता है हमारा जो है उपरोक्त सभी। ठीक है, और फॉस्फोरस भी यूज़ होता है, स्ट्रोंटियम एल्यूमिनेट भी यूज़ होता है, जिंक सल्फाइड भी यूज़ होता है। तो ये अंधेरे में चमकने वाली सामग्री में ये सभी जितने भी केमिकल्स होते हैं ये सभी जो है यहाँ पे प्रोड्यूस यूज़ किया जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? वो हो जाएगा डी। हंड्रेड एंड फिफ्टीन क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है वो सही ढंग से मेल नहीं खाता है? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है बी, माइकोलॉजी। ठीक है, माइकोलॉजी का मतलब होता है स्टडी ऑफ फंगाई। ठीक है, स्टडी ऑफ फंगाई को जो है माइकोलॉजी कहते हैं, ना कि म्यूकस को। ठीक है, इसके बाद हम नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, मैच द फॉलोइंग वाला है। और और इसका और अगर हम देखें तो फाहियान जो है वो कौन वो किसके आ, किसके कार्यकाल में आए थे? फाहियान जो है वो चंद्रगुप्त टू के कार्यकाल में आए थे। इब्न बतूता जो है वो मोहम्मद बिन तुगलक के कार्यकाल में आए थे। डोमिनिगो पेस जो है वो किसमें आए थे? वो कृष्णदेव राय में आए थे। और ह्यून सांग जो है वो हर्षवर्धन के कार्यकाल में आए थे। तो इसलिए हमारा आंसर क्या होगा? आंसर होगा हमारा D two four one and three. इसके बाद हंड्रेड एंड सेवनटीन क्वेश्चन की बात करेंगे, वो है आ, जो रॉलेट एक्ट है वो वो कौन से वाइसरॉय या फिर जो है गवर्नर जनरल के समय में कौन सा एक्ट कब लाया गया था, इसके बारे में हमें यहाँ पे मैच करना है। तो अगर हम रॉलेट एक्ट की बात करें, ठीक है, रॉलेट एक्ट कब लाया गया था? वो लॉर्ड चेम्सफोर्ड के कार्यकाल में लाया गया था। इसके बाद कम्युनल अवार्ड की बात करें तो वो लॉर्ड वेवल के कार्यकाल में लाया गया था। आईएनए ट्रायल मतलब कि इंडियन नेशनल आर्मी पर जो मुकदमा चलाया गया था वो चलाया गया था लॉर्ड विलिंगडन के कार्यकाल में। और साइमन कमीशन जो है वो लॉर्ड इरविन के कार्यकाल में जो है उसको आ, उसको गठित किया गया था। तो आंसर हमारा क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा B three four one and two. Sorry. इसके बाद हम हंड्रेड एंड एटीन क्वेश्चन देखेंगे। निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि कौन कौन से कथन यहाँ पर सत्य दिए गए हैं। तो ए आ, तो हमारा पहला स्टेटमेंट क्या है? भारत में कोविड नाइन्टीन महामारी प्रतिरोधी टीकाकरण अभियान 16 जनवरी 2021 को शुरू किया गया था। सही स्टेटमेंट है। कोविन ऐप पर पंजीकृत होने वाले सभी लोगों को एक विशिष्ट स्वास्थ्य पहचान पत्र पहचान प्रदान की जाती है। तो ये यहाँ पे स्टेटमेंट यहाँ पे गलत दिया गया है। तो आंसर क्या होगा? आंसर होगा ए, मतलब कि केवल वन। ठीक है, कोविन ऐप जो है इसको लॉन्च किया गया था ताकि जो इतने भी जो वैक्सीनेशन है, उस वैक्सीनेशन ड्राइव है उसका इस, उसका जो उसकी जो इम्प्लीमेंटेशन है उसको और स्मूथ बनाया जा सके और उसको अच्छे तरीके से मॉनिटर किया जा सके। और केवल वही व्यक्ति, ठीक है, जो केवल वे व्यक्ति जो आधार कार्ड के साथ अपना पंजीकरण कराते हैं उन्हें ही केवल विशिष्ट स्वा, स्वास्थ्य पहचान पत्र पहचान जो है वो प्रदान की जाएगी। हालांकि विशिष्ट स्वास्थ्य पहचान बनाना भी एक वैकल्पिक है, ठीक है, ये भी ऑप्शनल है, ये भी कोई ज़रूरी नहीं है कि आप जो है अपनी एक यूनिक आईडी बनाएं। ठीक है, इसके बाद हम हंड्रेड एंड नाइनटीन क्वेश्चन को देखेंगे और वो कहता है केंद्रीय सतर्कता आयोग का कार्यकाल किसकी सिफारिश पर स्थापित किया गया है।
On whose recommendation the Office of Central Vigilance Commission was set up. ठीक है, तो इसका आंसर होगा बी, मतलब कि के सनाथनम कमेटी के आ, सिफारिश पर। इसके बाद हंड्रेड एंड ट्वेंटी जो कि अलग अगेन मैच द फॉलोइंग से क्वेश्चन है और ये कहता है कि एम्ब्रॉयडरी और स्टेट, ठीक है, कहीं पे जो मतलब कि कुछ कढ़ाई के नाम दिए गए हैं और वो किस स्टेट को बिलोंग करते हैं, हमें उससे जो है यहाँ पर इसको आ, इसको जोड़ना है। तो पहला क्या है, पहला है यहाँ पर आ, काथा। काथा वर्क कहाँ पे, कहाँ का फेमस है, वो है ओडिशा का, ठीक है। इसके बाद अगर हम देखें जरदोसी वर्क जो है वो उत्तर प्रदेश का है। अक्षिदा वर्क जो है, वर्क जो है ये कहाँ का है, ये जो है बिहार का है। और आरी वर्क जो है ये जम्मू एंड कश्मीर का बहुत फेमस है। अगर आप जम्मू एंड कश्मीर में जाते हैं तो वहाँ पे जितने भी सूट्स होते हैं या फिर साड़ी होती है उस पर जो है आरी वर्क बहुत ही कॉमन आपको देखने को मिलेगा। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा हमारा C three one four and two. इसके बाद हंड्रेड एंड ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। नीचे दिए गए कोट से सही कथनों का हमें चयन करना है। भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी कर्नाटक में स्थापित की जाएगी, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट जो है यहाँ पे ये गलत दिया गया है, ठीक है। भारत की पहली लिथियम रिफाइनरी कहाँ पे सेटअप की जा रही है, वो की जा रही है गुजरात में, ठीक है। लेकिन जो इंडिया का जो फर्स्ट लिथियम रिजर्व जो है वो कहाँ पे पाया गया है, वो मांड्या डिस्ट्रिक्ट कर्नाटक में पाया गया है। लेकिन लिथियम रिफाइनरी जो है वो गुजरात में लगाई जाएगी। तो यहाँ पे कंफ्यूज मत होइएगा, लिथियम का जो भंडार जो है वो कहाँ पाया गया है, वो पाया गया है मांड्या कर्नाटक में, लेकिन लिथियम की रिफाइनरी जो है वो गुजरात में लगाई जा रही है। ओके, नेक्स्ट स्टेटमेंट है Australia is the largest producer of lithium in the world, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट जो है यहाँ पर जो है ये सही दिया गया है। तो आंसर क्या हो जाएगा, केवल सेकेंड, ठीक है, केवल सेकेंड स्टेटमेंट यहाँ पे सही दिया गया है, ठीक है। तो ये कहाँ पे लगाई जा रही है, ये गुजरात में लगाई जा रही है। इसके बाद हम हंड्रेड एंड ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन को देखेंगे। भारत का पहला hot air balloon wild life safari कहाँ पर शुरू किया गया है? तो इसका आंसर है डी, मतलब कि बांधवगढ़ टाइगर रिजर्व में। इसके बाद हंड्रेड एंड ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन पे बात करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो गलत है? आ, तो इसमें क्या है, हंड्रेड ट्वेंटी इसका इसमें जो है फर्स्ट स्टेटमेंट जो है जनजातीय मामलों के मंत्रालय द्वारा शहद किसान निर्माता संगठन कार्यक्रम शुरू किया गया था, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट यहाँ पर गलत है। तो honey farmer producer organisation programme जो है ये किसके द्वारा लॉन्च किया गया है, ministry of agriculture and farmers welfare द्वारा, ठीक है, तो ये स्टेटमेंट यहाँ पर गलत दिया गया है। इसके बाद हंड्रेड एंड ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन को देखेंगे। पहली ऊर्जा संचालित वस्त्र मिल की स्थापना कहाँ पर की जाएगी? तो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर है ए, परभणी महाराष्ट्र में, ठीक है। इसके बाद हम देखेंगे हंड्रेड एंड ट्वेंटी फिफ्थ क्वेश्चन।
Next is hundred and twenty fifth question और इसमें है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है सही ढंग से मेल नहीं खाता है। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है डी। भारत का प्रथम हर घर जल राज्य कौन सा है? ये हिमाचल प्रदेश नहीं, ये कौन सा है? ये गोवा है। ठीक है, इसके बाद 126 क्वेश्चन, स्विस कैनाल, ठीक है, जो स्विस नहर है उसके बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और हमें देखना है कि कौन-कौन से इस, इसमें स्टेटमेंट जो है वो यहाँ पर सही दिए गए हैं। तो पहला स्टेटमेंट क्या है? पहला स्टेटमेंट कहता है स्विस नहर जो है ये भूमध्य सागर, मेडिटेरेनियन सी और रेड सी को जोड़ती है। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट यहाँ पर बिल्कुल सही दिया गया है। सेकेंड स्टेटमेंट है ये एशिया और यूरोप को जोड़ने वाला सबसे छोटा समुद्री लिंक है, ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। इसे 1969 में खोला गया था, तो ये इसे 1969 में नहीं, इस, इसको जो है यहाँ पर 1869 में इसको खोला गया था। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ए, मतलब कि वन और टू स्टेटमेंट यहाँ पर केवल सही है। ठीक है, स्विस कैनाल जो है ये स्विस कैनाल कंपनी ने बनाया गया था, इसको 1859 से लेकर 1859 से लेकर 1869 तक का जो है इसका इसका निर्माण किया गया था। और इसको खोला कब गया था? इसको खोला गया था 17 नवंबर वर्ष 1869 में ही खोला गया था। ठीक है, तो यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा ए, कि क्योंकि केवल यहाँ पे फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट केवल यहाँ पर सही दिया गया है। 127 क्वेश्चन की बात करेंगे। निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और इसमें हमें देखना है कि कौन सा स्टेटमेंट यहाँ पर सही नहीं है। तो पहला स्टेटमेंट क्या है? पहला स्टेटमेंट है भारत दुनिया में सबसे बड़े बांधों के निर्माण के मामले में तीसरे स्थान पर है। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट यहाँ पर सही दिया गया है। भारत के 80 प्रतिशत बड़े बाँध 50 साल से अधिक पुराने हो चुके हैं, ये भी बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। हाल ही में एक रिपोर्ट आई थी जिसमें कि यहाँ पर बताया गया है कि जो इंडिया में जितने भी डैम्स हैं, जितने भी बड़े डैम्स हैं उसमें से 80 परसेंट डैम्स ऐसे हैं जो कि 50 वर्षों से भी पुराने हैं। ठीक है, तो ये यहाँ पे दोनों ही स्टेटमेंट यहाँ पे करेक्ट है, लेकिन यहाँ पे पूछा क्या है, सही नहीं है, तो हमें कीवर्ड पे ध्यान रखना है। और यहाँ पे इसलिए आंसर क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा ना तो एक और ना ही दो, D is the right answer. 128 question, निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि कौन सा विकल्प स्टेटमेंट जो है यहाँ पर सही दिया गया है। और इसमें क्या है, उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश में भारत में भारत में सबसे अधिक शिशु मृत्यु दर है। ठीक है, तो यहाँ पे स्टेटमेंट ये जो है, यहाँ पे ये जो है ये गलत दिया गया है। सेकेंड स्टेटमेंट, मध्य प्रदेश में देश में सबसे ज़्यादा मातृ मृत्यु दर, मातृ मृत्यु दर दर्ज की जाती है, ये भी स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है। थर्ड स्टेटमेंट, केरल में भारत में शिशु और मातृ मृत्यु दर दोनों सबसे कम है, बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। तो आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा सी, मतलब कि only three is the right answer. ठीक है, तो जो हाईएस्ट इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट की बात करें, ठीक है, हाईएस्ट इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट की बात करें तो ये कहाँ पे है, ये उत्तर प्रदेश में नहीं, ये मध्य प्रदेश में सबसे ज़्यादा है और वो कितनी है, 48 है। और सबसे कम जैसे कि हमने बात की केरला में, केरला में केवल सात जो है इन्फेंट मॉर्टेलिटी रेट है। ठीक है, इसी के साथ अगर हम मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट की बात करें, ठीक है, अगर हम अगर हम यहाँ पे मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट, मैटरनल डेथ्स की बात करें तो इसमें सबसे नंबर, सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, ये सबसे ज़्यादा जो है ये यूपी में है। यूपी में कितनी है, 197 है। और सबसे कम जैसे कि हमने बात की केरल में है, केरल में मैटरनल मॉर्टेलिटी रेट कितनी है, केवल 42 है, ठीक है। तो यहाँ पर जो है ये जो है ये उत्तर प्रदेश और मध्य प्रदेश ये जो तो है ये जो है ये दोनों ही उल्टा दिया गया है। तो फर्स्ट और सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पर गलत दी गई है, थर्ड स्टेटमेंट जो है यहाँ पे सही है। तो आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा सी, मतलब कि only third statement is the correct statement. 129 question की बात करेंगे। निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि क्या कौन कौन से स्टेटमेंट यहाँ पर सही दिए गए हैं। तो सबसे पहले अगर हम बात करें, ठीक है, तो स्टारडस्ट 1.0 जैव जैव ईंधन द्वारा संचालित है, ठीक है। तो ये स्टेटमेंट यहाँ पर सही दिया गया है, सेकंड स्टेटमेंट यहाँ पे गलत दिया गया है। तो आंसर क्या हो जाएगा, हो जाएगा ए, ठीक है। तो आंसर क्योंकि यहाँ पे केवल फर्स्ट स्टेटमेंट जो है यहाँ पे सही दिया गया है। स्टारडस्ट 1.0 जो है वो पहली ऐसी कमर्शियल स्पेस है, या फिर हम कह सकते हैं जो कि जो कि बायोफ्यूल द्वारा संचालित पहला वाणिज्यिक अंतरिक्ष प्रक्षेपण है, ठीक है, जो कि ब्लू शिफ्ट द्वारा निर्माण, ब्लू शिफ्ट द्वारा जिसका निर्माण किया गया है। ब्लू शिफ्ट एक कंपनी है, ठीक है। ये आ, तो यहाँ पे आंसर क्या हो जाएगा हमारा, ए हो जाएगा, केवल फर्स्ट जो है यहाँ पे सही जवाब है। हंड्रेड एंड थर्टी क्वेश्चन देखेंगे, निम्नलिखित में से कौन एक ब्लॉक पर्वत का उदाहरण नहीं है, ठीक है। ब्लॉक माउंटेन का कौन सा इसमें जो है एक एग्जाम्पल नहीं है, तो इसका आंसर क्या होगा, इसका आंसर होगा सी, रॉकीज माउंटेन, ठीक है। रॉकीज माउंटेन जो है ये एक प्रकार का यंग फोल्ड माउंटेन है जो कि जो कि नॉर्थ अमेरिका के पश्चिमी भाग में जो है स्थित है। और इसकी जो रॉकीज माउंटेन की जो हाईएस्ट पीक है वो कौन सी है, वो है माउंट मैकिनले, ठीक है, माउंट मैकिनले। इसके बाद हम हंड्रेड एंड थर्टी फर्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे और ये कहता है परमाणु रिएक्टरों के निर्माण के लिए आवश्यक तत्व कौन सा है, निकल, जर्कोनियम, मरकरी या फिर कॉपर। तो इसका आंसर क्या है, इसका सही जवाब है सेकंड, मतलब कि जर्कोनियम। इसके बाद हंड्रेड एंड थर्टी सेकंड क्वेश्चन, यहाँ पे दो हमें सूची दी गई है जिसको कि हमें मैच करना है। तो पहले सूची क्या कहती है कि कॉर्टिसोन, ठीक है, कॉर्टिसोन कहाँ पाया जाता है, कॉर्टिसोन जो है, कॉर्टिसोन जो है ये एड्रिनल कॉर्टेक्स में जो है ये पाया जाता है। वैसोप्रेसिन, वैसोप्रेसिन कहाँ पे पाया जाता है, वैसोप्रेसिन जो है ये पोस्टीरियर पिट्यूटरी ग्लैंड में जो है पाया जाता है। इसके बाद ग्लूकोजन की अगर हम बात करें तो ग्लूकोजन जो है ये पैनक्रियाज में पाया जाता है और एस्ट्रोजन जो है ये ओवरीज में पाया जाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा हमारा ए, मतलब कि three four one and two. Hundred and thirty third question, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प जो है सही ढंग से मेल नहीं खाता है, ठीक है। तो यहाँ पे कीवर्ड क्या है कि मेल नहीं खाता है, तो यहाँ पे आंसर इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा डी, मतलब कि किलोसिस। किलोसिस जो है ये किसकी कमी से होता है, ये विटामिन बी टू की कमी से होता है, ना कि विटामिन बी थ्री की कमी से। आंसर क्या हो जाएगा, वो हो जाएगा डी, किलोसिस। इसके बाद hundred and thirty fourth question, vitamin A और अन्य वसा में घुलनशील विटामिन किसमें संग्रहित होते हैं, तो ये कहाँ पे होते हैं, स्टोर कहाँ पे होते हैं, ये लीवर में स्टोर होते हैं, ठीक है, इसके बाद हम देखेंगे हंड्रेड एंड थर्टी फिफ्थ क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि कौन सा जो विकल्प जो है ये सही ढंग से मेल खाता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमें बताना है कि कौन सा सही ढंग से मेल खाता है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा इसका बी, मतलब कि फर्स्ट एंड थर्ड जो है ये केवल यहाँ पे जो पेयर है ये एकदम करेक्टली मैच दिए गए हैं। मतलब कि एटकिंसन कमीशन किस लिए, किस लिए गठित किया गया था? सिविल सेवाओं में अधिक भारतीय शामिल करने के लिए जो है एटकिंसन कमीशन का गठन किया गया था। ये बिल्कुल सही है। फ्रेजर कमीशन, ठीक है, फ्रेजर कमीशन जो है ये ये जो है आ, ये जो है ये पुलिस के काम क, क, को इन्वेस्टिगेट करने के लिए वर्ष दो उन्नीस सौ दो में जो है इसका गठन किया गया था। तो इसलिए फ्रेजर कमीशन जो है ये गलत दिया गया है। सैंडर्स समिति जो है भारतीय सेना के भारतीयकरण का सुझाव देने के लिए जो है इसको आ, इसका गठन किया गया था वर्ष उन्नीस सौ छब्बीस में। ठीक है, और ये जो है एटकिंसन कमीशन जो है इसका इसको बनाया गया था वर्ष अठारह सौ छियासी में। तो आंसर इसका क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा इसका बी, मतलब कि केवल फर्स्ट और थर्ड स्टेटमेंट, थर्ड पेयर जो है यहाँ पे करेक्टली मैच दिए गए हैं। 136 क्वेश्चन, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के किस संत में संविधान सभा की मांग की गई थी? ठीक है, तो यहाँ पे कौन की कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की की जो डिमांड है वो कौन से सेशन में जो है मांग की गई थी? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है बी, फैजपुर सेशन में। फैजपुर फैजपुर सेशन जो कि वर्ष 1937 में हुआ था। ठीक है, वहाँ पे जो है कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली की जो डिमांड जो है उसको रखी गई थी। इसके बाद हम देखेंगे 137th क्वेश्चन, किसके शासनकाल के दौरान पहली बार आयकर पेश किया गया था? ठीक है, फर्स्ट टाइम इनकम टैक्स जो है वो किसके टाइम में इंट्रोड्यूस किया गया था? तो इसका आंसर है ए, मतलब कि लॉर्ड कैनिंग के टाइम पर। इसके बाद 138 क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा कथन जो है वो सत्य नहीं है? तो यहाँ पर अगर हम देखें तो इसमें जो है डी इसका सही जवाब है। अनुच्छेद 76 में भारत के महान्यायवादी और सॉलिसिटर जनरल दोनों का उल्लेख है। ठीक है, तो जो आर्टिकल 76 है इसमें अटॉर्नी जनरल के बारे में तो कहा गया है, लेकिन सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया के बारे में किसी भी आर्टिकल में बात नहीं कही गई है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा इसका डी। इसके बाद हम देखेंगे हंड्रेड थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों पर विचार करना है और हमें देखना है कि कौन कौन से स्टेटमेंट जो है यहाँ पर सत्य दिए गए हैं। तो आ, पहला स्टेटमेंट क्या है? आ, प्रकाश संश्लेषण, ठीक है, मतलब कि फोटोसिंथेसिस के दौरान पौधे प्रकाश ऊर्जा को रासायनिक ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। ठीक है, तो ये स्टेटमेंट यहाँ पर सही है। ठीक है, यहाँ पे जो है फोटोसिंथेसिस में क्या होता है कि फोटोसिंथेसिस में एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें जो हरे पौधे होते हैं, ठीक है, वो पौधे जो होते हैं वो जल, कार्बन डाइऑक्साइड और खनिजों को परिवर्तित करते हैं। तो यहाँ पे फर्स्ट स्टेटमेंट जो है यहाँ पे सही दिया गया है। सेकेंड स्टेटमेंट है फोटोसिंथेसिस केवल सूर्य के प्रकाश की उपस्थिति में हो सकता है, ठीक है। तो ये यहाँ पर ये गलत दिया गया है क्योंकि ये कई कई पौधे ऐसे भी हैं जो कि मून लाइट या फिर जो है बल्ब में, बल्ब की रोशनी में भी जो है फोटोसिंथेसिस की प्रक्रिया जो है उनमें होती, उसमें पाई गई है। तो इसलिए यहाँ पे सेकेंड स्टेटमेंट जो है यहाँ पे गलत दिया गया है। तो आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ए, मतलब कि केवल फर्स्ट स्टेटमेंट जो है यहाँ पर सही दिया गया है। हंड्रेड एंड फोर्टी क्वेश्चन की बात करेंगे, उत्तर प्रदेश में गो सेवा आयोग की स्थापना कब की गई थी? ठीक है, गो सेवा कमीशन कब बनाया गया था उत्तर प्रदेश में? तो इसका आंसर है बी, मतलब कि 1999 में। इसके बाद वन फोर्टी फर्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस संशोधन द्वारा मतदान की आयु 21 वर्ष से घटाकर 18 वर्ष कर दी गई थी? तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर, इसका आंसर है सी, मतलब कि सिक्सटी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट, ठीक है, जो कि इस ये कब लाया गया था? ये लाया गया था 1988 में, जबकि वोटिंग एज को 21 से घटाकर जो है 18 साल कर दी गई थी। और, और इसी के साथ साथ जो है यहाँ पे जब, जब वोटिंग एज जो है कम की गई थी तो इसी के साथ साथ जो है इलेक्शन कमीशन का जो है कार्य बहुत ज़्यादा बढ़ गया था, तो इसीलिए वहाँ पर जो है प्रेसिडेंट ने दो और इलेक्शन कमिश्नर को जो है अपॉइंटमेंट किया था 1989 में, ठीक है। तो ये भी फैक्ट याद करने के लिए बहुत ज़रूरी है। हंड्रेड एंड फोर्टी सेकेंड क्वेश्चन की बात करेंगे, वाहनों में रियर व्यू मिरर के लिए किस दर्पण का उपयोग किया जाता है? ठीक है, रियर व्यू मिरर जो में कौन से, जो भी गाड़ियों में अगर हम देखें, स्कूटर में देखें, तो एक रियर व्यू मिरर होता है, तो उसमें कौन से प्रकार का मिरर होता है वो, ठीक है, तो वो कौन से प्रकार का होता है? वो होता है कॉन्वेक्स मिरर, उत्तल मिरर के, उत्तल दर्पण का, का उपयोग किया जाता है। Hundred and forty third question, body mass index क्या मापता है? ठीक है, तो वो मापता है ऊंचाई और वजन के आधार पर, जो हमारा जो फैट होता है उसको मापने का काम क्या करता है, बॉडी मास इंडेक्स करता है। हंड्रेड एंड फोर्टी फोर्थ क्वेश्चन की बात करेंगे और निम्नलिखित कथनों पर हमें विचार करना है और हमें देखना है कि कौन से कथन इसमें से यहाँ पर सत्य दिए गए हैं। तो पहला स्टेटमेंट क्या है, व्यक्तिगत सत्याग्रह गुजरात से लिया गया था, ठीक है, गुजरात में लॉन्च किया गया था, ठीक है, launch, the individual satyagraha was launch from, was launch from Gujarat. तो ये यहाँ पर जो है यहाँ पे गलत दिया गया है, ये गुजरात में नहीं, ये महाराष्ट्र से जो है इसको लॉन्च किया गया था, महात्मा गांधी ने इसको लॉन्च किया था। और कब लॉन्च किया था, सेवनटीन्थ अक्टूबर 1940 को महात्मा गांधी द्वारा इसे महाराष्ट्र से लॉन्च किया गया था, ठीक है। सेकंड क्या है, विनोबा भावे सत्याग्रह की पेशकश करने वाले पहले व्यक्ति थे, ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। सेकंड जो थे वो कौन थे, वो थे जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। तो यहाँ पे सेकंड स्टेटमेंट सही है, तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, इसका आंसर हो जाएगा बी, ठीक है। और और जो और जो इंडिया और जो इंडिविजुअल सत्याग्रह इंडिविजुअल सत्याग्रह जो है इसको किसके अगेंस्ट लॉन्च किया गया था? इसको अगस्त अगस्त ऑफर जो था उसके अगेंस्ट में जो है इंडिविजुअल सत्याग्रह जो है महात्मा गांधी द्वारा जो है लॉन्च किया गया था। तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है बी। ठीक है, केवल सेकेंड आंसर, केवल सेकेंड स्टेटमेंट यहाँ पे सही दी गई है। मियाँ मीर निम्न में, मियाँ मीर निम्न में से किस गण के सबसे लोकप्रिय सूफी संत थे? ठीक है, तो इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है सी, कदरिया ऑर्डर या फिर कदरिया गण या फिर हम कह सकते हैं आ, कदरिया समुदाय के जो है ये मियाँ मीर जो है उसके सबसे लोकप्रिय सूफी संत थे। ठीक है, तो शाह नियामतुल्लाह कादरी जो है उन्होंने ही कदरिया ऑर्डर का जो है वहाँ पे स्थापना की थी और ये जो है पूरे और ये जो मेनली जो है ये उत्तर प्रदेश और डेक्कन प्लेटो में जो है यहाँ पे जो है फैला हुआ था और मियाँ मीर जो है इस कदरिया ऑर्डर के सबसे लोकप्रिय सूफी संत थे। 146 क्वेश्चन की बात करेंगे। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म जो है सही रूप से मेल खाता है? तो इस, अगर हम इसमें बात करें तो जो ए है न्यू ठीक है, ए न्यू डेवलपमेंट बैंक ये कहाँ पर है? ये जो है इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? इसका हेडक्वार्टर है यहाँ शंघाई में, ठीक है, शंघाई में। इसके बाद अगर हम देखें तो एशियन इंफ्रास्ट्रक्चर इन्वेस्टमेंट बैंक का हेडक्वार्टर कहाँ पर है? ये मनीला में नहीं है, ये बीजिंग चाइना में है, ठीक है, ये बीजिंग चाइना में है। और एशियन डेवलपमेंट बैंक का जो है ये कहाँ पर है? इसका हेडक्वार्टर, इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? ये मनीला में है, तो मनीला फिलीपींस में है। तो इसलिए इसका, इसका आंसर क्या हो जाएगा? आंसर हो जाएगा ए, क्योंकि न्यू डेवलपमेंट बैंक का जो हेडक्वार्टर है वो शंघाई में है और केवल यही पेज जो है यहाँ पे सही दिया गया है। 147th क्वेश्चन, ठीक है, मानव आंखें मूल रूप से कौन से लेंस से बनी होती हैं? Concave lens, convex lens, plane lens या फिर कोई भी नहीं। ठीक है, तो इसमें इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसमें होगा कॉन्वेक्स लेंस, ठीक है, उत्तल लेंस से बनी होती हैं हमारी आईज। एफ वन फोर्टी एट क्वेश्चन की बात करेंगे, कथन कहता है, असर्शन रीजन वाला क्वेश्चन है, पीले फास्फोरस को हमेशा पानी में रखा जाता है। ठीक है, असर्शन बिल्कुल सही दिया गया है। और सेकेंड क्या है, पीला फास्फोरस एक वाष्पशील पदार्थ है। ठीक है, वाष्पशील पदार्थ नहीं है, ठीक है, ये क्योंकि बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा रिएक्टिव होता है, ठीक है, बहुत जल्दी ही रिएक्ट कर जाता है, इस वजह से इसको हमेशा पानी में रखा जाता है। तो इसलिए यहाँ पे सी कारण जो है ये गलत दिया गया है। तो आंसर क्या हो जाएगा? सी हो जाएगा। ए सत्य है लेकिन रीज़न जो है इसका गलत दिया गया है। ठीक है, बहुत ही रिएक्टिव होता है और यहाँ पे ये जो है बहुत ही जल्दी जो है ये आग पकड़ लेता है, catches fire when expose to it. अगर उसे ऐसे हम बाहर एयर में भी रखेंगे तब भी उसमें आग पकड़ लेती है, इसीलिए इसको हमेशा किस में रखा जाता है? इसको पानी में रखा जाता है ताकि इसे जो, जो एटमॉस्फेरिक एयर है उससे बचा के रखा जा सके।
149 क्वेश्चन, सही कथन चुने। ठीक है, तो इसमें इसका आंसर क्या है? इसका आंसर है डी, तत्व के एक परमाणु में केवल प्रोटॉन और न्यूट्रॉन की संख्या के योग को द्रव्यमान संख्या कहा जाता है। The sum of number of only protons and neutrons in an atom of the element is called mass number. ठीक है, तो ये एकदम सही स्टेटमेंट है। इसके बाद one fifty question, last question देखेंगे। ठीक है, arrange the following in terms of their increasing calorific value. ठीक है, तो इसमें सबसे सबसे ज़्यादा इसकी calorific value, carbon value, carbon की इसमें कंटेंट सबसे ज़्यादा किसमें है उसके हिसाब से हमें लगाना है। लिग्नाइट, पीट, एंथ्रासाइट और ब्यूटुमिनस। ठीक है, तो अगर हम पीट में देखें, ठीक है, पीट में कितना, पीट में कितना कार्बन होता है, fifty to sixty percent carbon केवल होता है। ठीक है, लिग्नाइट में कितना होता है, लिग्नाइट में होता है sixty to seventy percent carbon होता है। और यही बिटुमिनस में अगर हम देखें तो ये कितना होता है, seventy five to eighty percent carbon होता है। और एंथ्रासाइट में सबसे ज़्यादा होता है जो कि ninety to ninety five percent इसमें कार्बन होता है। तो अगर हम कोयले की बात करें, ठीक है, तो उसमें सबसे ज़्यादा जो है, सबसे अच्छा कोयला जो है वो एंथ्रासाइट, एंथ्रासाइट होता है। एंथ्रासाइट कोल में जो है सबसे ज़्यादा कार्बन की वैल्यू होती है। और जो एंथ्रासाइट का कोयला है ये केवल इंडिया में जो है जम्मू कश्मीर में ही पाया जाता है। ठीक है, तो इसके लिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, इसका आंसर हो जाएगा B three four one and two. ठीक है, थ्री एंथ्रासाइट में सबसे ज़्यादा, फिर बिटुमिनस में उससे कम, फिर उसके बाद लिग्नाइट में उससे कम और पीट पीट में सबसे कम जो है कार्बन के कंटेंट जो है पाया जाता है। ठीक है, so that is all for now, thank you so very much.